हेलो बच्चों and parents, this is a video for IIT JEE 2026 aspirants as well as their parents. और जो बच्चे मतलब अभी टेंथ से इलेवेंथ में मूव कर रहे होंगे और वो अगर IIT JEE की प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं ताकि वो JEE 26 में दे सकें और ट्वेल्थ का बोर्ड भी वो 26 में देंगे, तो this is going to be one of the most important video in their preparation journey. Specially जब हम टेंथ से इलेवेंथ में जाते हैं तो बहुत सारे हमारे दिमाग में मिसकंसेप्शन हो सकते हैं या मिसगाइडेंस भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि हमने किसी से राय लिया कि क्या करना चाहिए, और हो सकता है कि कोई बच्चा पहले पाँच दस साल पहले निकला हो या फिर उसके पेरेंट्स भी यूजली सजेशन देने लगते हैं, तो that may be misguidance, may be मतलब ऐसा भी हो सकता है कि वो जेन्युइन गाइडेंस हो, बट ऐसा भी हो सकता है कि वो जानबूझ के कोई गलती नहीं कर रहे हैं, बट because पिछले पाँच दस साल में जो प्रिपरेशन का पैटर्न है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है, तो उनको इस बात की नॉलेज ही ना हो। स्पेशली एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि काफ़ी पेरेंट्स डिसीजन लेते हैं अपने बच्चों के लिए कि अब आगे कैसे प्रिपरेशन करना है, क्या-क्या करना चाहिए, और पेरेंट्स यूजली अपना जो नॉलेज होता है उसका बैगेज भी बच्चों के ऊपर डाल सकते हैं। I am not saying कि this will happen. Knowledge के बैगेज का मतलब ये है कि ऐसा हो सकता है कि उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया है, चाहे उन्होंने खुद तैयारी की हो या हो, ऐसा भी हो सकता, हो सकता है मैक्सिमम केसेस में कि उन्होंने खुद तैयारी नहीं की है, बट उनको कुछ ऐसे मिसकंसेप्शन होते हैं कि पढ़ाई तो ऐसी भी हो जाती है, ऐसे भी कर सकते हैं, क्योंकि उनको अपने जो उनका एरा था उस टाइम का आइडिया होता है। अभी ये नहीं पता है कि चीज़ें कितनी ज़्यादा चेंज हो गई हैं। और मैंने ऐसा भी देखा है कि पेरेंट्स, मतलब उनका इंटेंशन ऑफ कोर्स किसी भी पेरेंट का गलत नहीं होता है अपने बच्चे की तरह से तरफ से, बट जो उनके मिसकंसेप्शंस हैं उसका जो भार है वो बच्चे के ऊपर इतना आ जाता है कि बच्चे का जो कैरियर है वो भी फिनिश हो जाता है। I have seen these extreme examples also कि uh, कम से कम जो पेरेंट्स हैं uh, अगर उन्हें किसी चीज़ की नॉलेज नहीं है कि मतलब अभी जैसे IIT JEE की तैयारी कैसे करते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, कितनी इंटेंस प्रिपरेशन है और ये क्यों इंटेंस प्रिपरेशन है, उसके बारे में I will try to discuss. तो कम से कम अगर पेरेंट्स देख रहे हैं इस वीडियो को तो बिल्कुल लास्ट तक देखें, because ये जो एक डेढ़ घंटे का इन्वेस्टमेंट है, this is going to save your tons of money and time. I would say time is more important because जैसे पहले होता था अब वैसे नहीं होता है। JEE में IIT के अंदर केवल दो अटैम्प्ट अलाउड हैं, तो ऐसा बोलने पे पेरेंट्स को यूजली लगता है कि अरे दो अटैम्प्ट में तो आराम से हो ही जाएगा, बट इसका मतलब यह है कि अगर आपने प्रिपरेशन सही नहीं किया तो फिर वो दो अटैम्प्ट वेस्ट भी हो सकते हैं और उसके बाद फिर बच्चे के पास कोई चॉइस नहीं बचेगी कि वो IIT में जाए। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि इस वीडियो का फ्लो, फ्लो क्या होने वाला है। सबसे पहले I will talk about batch announcement by team competition कि अगर जो बच्चे टीम कंपटीशन की हेल्प से प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके पास क्या-क्या ऑप्शन अवेलेबल है। सबसे पहले I will talk about this, then I will talk about batch features के जो हम online and offline batches run कर रहे हैं उनके फीचर्स क्या क्या है, क्या क्या एडवांटेजेस हैं उन बैचेस की over other batches. Then I will talk about competition advantage कि कंपटीशन क्यों डिफरेंट है बाकी इंस्टीट्यूट से।
Then एक बहुत बड़ा डायलेमा आजकल पेरेंट्स के दिमाग में रहता है या बच्चों के दिमाग में रहता है कि ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन में which is better और वो क्यों बेटर है उसके बारे में I will discuss. And the most important thing is general points for preparation, points to remember और dos and don'ts I will talk about कि जनरली क्या क्या मिसकंसेप्शन होते हैं, क्या क्या गलतियाँ होती हैं। अगर वो हमें पहले से ही पता है, मेरे को पता है कि आगे जाके ये आने वाला है, मतलब भले ही रफ पैच आए हमारी प्रिपरेशन में, बट अगर मेरे को पहले से पता है कि ये रफ पैच आने वाला है तो I am mentally more prepared to deal with it और हो सकता है कि उससे हमारी प्रिपरेशन स्मूथ रहे, कोई दिक्कत ना आए। तो ये काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो भी मेरे को पिछले टू डेकेड्स से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है IIT JEE मैथमेटिक्स पढ़ाने के लिए। तो मैंने लाखों बच्चों को देखा है कि उनकी प्रिपरेशन में क्या क्या गलतियाँ होती है, क्या क्या कोई बच्चा सही करता है। तो those points I will try to discuss in the last. तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले हमारा जो ऑनलाइन बैच है that is Pratham one online. ये जो बैच है ये क्लास इलेवेंथ के लिए है, मतलब जब बच्चा इलेवेंथ में प्रिपरेशन करेगा तो वो इलेवेंथ का जो पोर्शन होता है वो पढ़ाया जाएगा। सीबीएसई के पोर्शन और JEE के पोर्शन में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो मोटा मोटा मान सकते हैं कि मैक्सिमम जो सीबीएसई में इलेवेंथ में प्रेस्क्राइब्ड कोर्स है वही यहाँ पे पढ़ाया जाएगा मैक्सिमम। बट कुछ चैप्टर्स डेफिनेटली डिफरेंट हैं क्योंकि हमारी जो लॉजिकल सीक्वेंस है that is different कि हम कुछ चैप्टर इलेवेंथ में पढ़ाते हैं, कुछ चैप्टर ट्वेल्थ में पढ़ाते हैं। तो ये वाला जो बैच है that is for eleventh class only. Twelfth class में जाने के लिए हमारा एक दूसरा बैच आएगा नेक्स्ट ईयर प्रखर, उसमें एडमिशन लेना पड़ेगा। तो जो बच्चे हमारे साथ कंटिन्यू करना चाहेंगे they will take admission in that batch. तो ये तो अभी केवल इलेवेंथ क्लास के लिए, जो बैच की स्टार्टिंग डेट है that is eighteenth March से स्टार्ट होगा। एंड डेट का मतलब क्या है कि we will be giving you scheduled recorded lectures, ताकि शेड्यूल्ड लेक्चर इसलिए दिया जाएगा, एक साथ डंप नहीं करेंगे ताकि जो बच्चा है वो डिसिप्लिन वे में पढ़ाई करता रहे। और जैसे ऑफलाइन में डेली एक क्लास होती है हर सब्जेक्ट की, उसी तरह की डेली मतलब वीक में तीन या चार दिन बुलाया जाता है। तो यहाँ पे भी वीक में तीन या चार दिन डेढ़ डेढ़ घंटे की तीन क्लासेस होंगी, एक फिजिक्स, एक केमिस्ट्री, एक मैथमेटिक्स की, और वो शेड्यूल्ड होगी। मतलब जो लेक्चर मान लिया फिफ्थ अप्रैल को आने वाला है वो फिफ्थ अप्रैल को ही आएगा, उससे पहले अवेलेबल नहीं होगा। बट एक बार जब वो फिफ्थ अप्रैल को आ गया तो उसके बाद वो आपके डैशबोर्ड में अवेलेबल होगा कि बाई चांस किसी बच्चे का छूट गया फिफ्थ अप्रैल को तो वो बाद में भी उसको देख सकता है। तो ये जो क्लासेस की शेड्यूलिंग होगी वो हमारी लगभग टेंटेटिवली बोल सकते हैं कि 20 दिसंबर के आसपास तक ये इलेवेंथ वाला पोर्शन हमारा फिनिश हो जाएगा। और उसके बाद जो बैच का एक्सेस रहेगा, मतलब ऐसा हो सकता है कि कोई बच्चा किसी भी रीज़न से, मतलब हो सकता है कि सिकनेस की वजह से, या हो सकता है तीन चार दिन उसने कैसे भी मिस कर दिया और वो आगे जाके इसको पढ़ाई करना चाहे तो इस बैच का एक्सेस आपके पास नेक्स्ट ईयर 25 में थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहेगा। और आ, मतलब उसके बाद भी अगर वो कुछ कोर्स बचता है तो वहाँ कवर कर सकता है।
ठीक है। और जो बच्चा हमारे साथ ट्वेल्थ में भी कंटिन्यू करेगा तो उसको लिए इस बैच का एक्सेस हम 26 तक देंगे। मतलब 26 में जाके जब JEE एडवांस का पेपर होगा तब तक, JEE एडवांस का पेपर लगभग जून में होता है, जून के स्टार्टिंग में या मई के लास्ट में होता है। तो ये एडवांस के एग्जाम का मतलब क्या है कि आप ये मान लीजिए कि जून 2026 तक इस बैच का एक्सेस भी रहेगा अगर कोई बच्चा हमारे साथ ट्वेल्थ में कंटिन्यू करता है। कोई बच्चा अगर हमारे पास इलेवेंथ में पढ़ता है और डिसकंटिन्यू कर देता है तो फिर उसके लिए नेक्स्ट ईयर मार्च के लास्ट तक उसके पास एक्सेस रहेगा। अच्छा, जो फीस है इस बैच की that is twenty six thousand nine hundred। इसके अंदर मटेरियल हो गया और टेस्ट हो गया, each and everything is included for class eleventh. और ये वन टाइम पेमेंट है और हमारे पास इंस्टॉलमेंट ऑप्शन भी है, तो वो जानने के लिए आप हमारी सपोर्ट टीम से एक बार बात कर सकते हैं। सपोर्ट का नंबर ये दे रखा है eight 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 zero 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 two one. जो फैकल्टी टीम है इसमें Neeraj Saini sir organic chemistry पढ़ाते हैं, आलोक सर हमारे फिजिकल एंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, अमित बिजानिया सर फिजिक्स पढ़ाते हैं and myself Mohit Tyagi I will teach mathematics in this batch. जो क्लास की फ्रीक्वेंसी होगी वो थ्री टू फोर क्लासेस भी होगा, मतलब वीक के अंदर पर सब्जेक्ट पर वीक, तो मतलब डेढ़ डेढ़ घंटे की एक दिन में तीन क्लासेस होगी, तो साढ़े चार घंटे का क्लास मानो, और एक वीक में तीन से चार दिन ऐसे क्लासेस होगी, ठीक है। इसके बारे में we have discussion, we have already discussed. अब किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप हमारे इंक्वायरी नंबर, सपोर्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं। You can also visit our site as online dot competition dot com, वहाँ से आप इस बैच में रजिस्टर भी कर सकते हैं। ये तो ऑनलाइन बैच हो गया। अब next is our Pratham star offline batch. तो इस ये जो ऑफलाइन बैच है इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो थर्ड अप्रैल 2024 है और ये वाला बैच हम केवल जयपुर सेंटर पे रन करते हैं और कहीं हमारी कोई ब्रांच नहीं है, ठीक है। एंड डेट जो इसका होगा वो भी टेंटेटिवली जो इलेवेंथ पोर्शन ख़त्म हो जाएगा वो दिसंबर के मिड में लगभग ख़त्म हो जाएगा। कोर्स की जो फीस है वो वन टाइम नाइन्टी थाउजेंड है और इंस्टॉलमेंट ऑप्शन ऑफ कोर्स इसमें भी अवेलेबल है। जो भी मेन लाइन के इंस्टीट्यूट है, मतलब जो भी आपने सो कॉल्ड नाम सुन रखा होगा एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, और जो पिछले 20-25 साल से ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड इंस्टीट्यूट है, वो जो चीज़ें देंगे, मतलब जो उनका मटेरियल होगा, जो उनका टेस्टिंग होगा, each and everything we will provide, और उससे बेटर ही होगा। बेटर क्यों होगा that I will also discuss, because we are new age institution, तो we also customize I our preparation suit जिसको बोलते हैं कि बच्चा अपने हिसाब से कैसे कस्टमाइज़ कर सकता है ताकि उसका जो मैक्सिमम टाइम है वो अपने ऊपर ही जाए कि उसको जो रिक्वायरमेंट है वो वही पढ़े, इसलिए आ, उसका जो रैंक आएगा वो डेफिनेटली बेटर आएगा। बट जो मेन लाइन के इंस्टीट्यूट है उनकी फ़ीस इससे काफ़ी ज़्यादा है, हमने काफ़ी कम फीस रखा है ताकि बच्चा अफोर्ड कर पाए इसको। जो फैकल्टी टीम होगी ऑफ कोर्स टीम कंपटीशन के एक्सपर्ट टीचर्स इसमें पढ़ाएंगे। बैच का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपटीशन डिजिटल ऐप या वेबसाइट पे आप करा सकते हैं। और जैसे ऑफलाइन बैच ये जयपुर में रन होगा तो ऑफकोर्स आपको जयपुर आना पड़ेगा, तो डायरेक्टली आप ऑफलाइन सेंटर भी विजिट कर सकते हैं और हरी कृपा एजुकेशन प्राइवेट लिमिटेड में आप ऑनलाइन भी फीस जमा करा सकते हैं। इसकी डिटेल के लिए you can talk at our support number again tetra eight tetra zero two one. जो हमारा ऑफलाइन सेंटर का एड्रेस है उसकी लिंक हमने गूगल जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, that you can follow if you want to visit our centre in competition. अच्छा, इसमें ये जो ऑफलाइन बैच है इसी फीस के अंदर, इसी नाइन्टी थाउजेंड फीस के अंदर अभी हमने जो अपनी ऑनलाइन की फ़ीस बताई थी ना छब्बीस नौ सौ, वो वाला बैच भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री इसी के अंदर मिलेगा। मतलब उसकी सारी फैसिलिटी इसी के अंदर मिलेंगी कि बच्चा ऑनलाइन बच्चा डाउट भी पूछ सकता है। वैसे तो जो ऑफलाइन आएगा वो डेफिनेटली ऑफलाइन ही आएगा, बट ये वन ऑफ चांस हो गया कि बाई चांस उसकी क्लास मिस हो गई, या फिर ऑफलाइन में यूजली बहुत सारे इंस्टीट्यूट में आप क्या देखोगे कि बच्चा डाउट पे जब जा रहा है तो डाउट में भीड़ लगी हुई है और एक एक घंटे में वेट करके उसको एक क्वेश्चन का आंसर मिला है, मतलब उसका बहुत क्रूशियल टाइम वेस्ट हो रहा है डेली डेली। तो ऐसे में आ, हमारे यहाँ पे ऑफलाइन में of course plenty of doubt faculty is available, तो वहाँ पे बच्चा आराम से डाउट पूछ सकता है। फिर भी किसी रीज़न से कभी-कभी ऐसा होता है बच्चा बोला कि नहीं मेरे को तो घर जाना है अभी, तो वो रूम पे जाके और ऑनलाइन माध्यम से भी डाउट पूछ सकता है। मतलब जो हमारी जूम क्लास होती है, डेली लाइव जूम क्लास होती है डाउट क्लियरिंग के लिए, उसको अटेंड कर सकता है if want. मतलब these are extra facility, these are not required. जो भी कोटा की आ, कोटा या दिल्ली या फिर बेंगलोर, बॉम्बे, हैदराबाद, पटना जैसी जगह पे जो भी मेन लाइन के इंस्टीट्यूट है ऑफलाइन, वो जितनी भी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, each and every service we will provide, plus we will provide something extra, जिससे बच्चा अपना कस्टमाइज कर पाए और बेटर तरीके से अपने टाइम को यूटिलाइज कर पाए। तो इसलिए जो ऑनलाइन वाला बैच है वो इसी के अंदर इंक्लूडेड है, उसकी कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं है। तो मतलब थर्टी थाउजेंड के आसपास तो वही बैच हो गया, that is also included in this. कि अगर किसी बच्चे की मान लीजिए चार क्लासेस छूट जाएँ तो वो वहाँ से ऑनलाइन से भी वो चार क्लासेस को कवर कर सकता है। क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस में क्या होता है कि अगर एक बार छूट गया तो फिर छूट गया, और कभी-कभी ऐसा होता है कि बीच में से अगर हम एक लिंक निकाल लें तो पूरी जो प्रिपरेशन की चेन है वो काफ़ी वीक हो जाती है। तो यहाँ पे ये एडवांटेज है कि you can also take, जैसे बोलते हैं ना ब्लेंडिंग लर्निंग, कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों का आप बेस्ट चीज़ यहाँ पे ले सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप हमारे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, प्राइम नंबर ये है और seven four one zero nine zero zero सभी में ये है, nine zero one, nine zero six, nine zero seven और नाइन जीरो एट। इन चारों में से भी अगर ये नंबर नहीं मिल रहा है, किसी भी रीज़न से बिजी है, तो इन नंबर्स पे भी आप बात कर सकते हो। कोर्स में रजिस्टर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, दैट यू कैन फॉलो, या फिर आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पे जाके online dot competition dot com पे भी कोर्स में आप रजिस्टर कर सकते हो। बैच के नाम मैंने बता दिया कि ऑफलाइन वाले में ऑफ कोर्स ऑफलाइन लिखा होगा, प्रथम स्टार ऑफलाइन लिखा होगा। ऑनलाइन वाला जो बैच है that is प्रथम वन। ओके, अब हम आ जाते हैं कोर्स के फीचर्स क्या क्या हैं। पहले ऑनलाइन के जो फीचर्स हैं वो जो हमारे लेक्चर्स हैं वो शेड्यूल्ड रिकॉर्डेड लेक्चर है ताकि बच्चे की कॉन्टीन्यूटी बनी रहे, डिसिप्लिन बना रहे। दूसरा चीज़, complimentary physical copy of the material, मतलब बच्चे ने एक बार अगर लेक्चर देख लिया डेढ़ घंटे का तो उसे क्वेश्चन भी करने होंगे ऑफकोर्स, उसमें भी दो तीन घंटे आराम से लगते हैं टोटल, तो वो टाइम उसका स्क्रीन पे ना जाए, इसलिए हम इसी फीस के अंदर हम उसको एक फ़िज़िकल कॉपी भी भेजेंगे ताकि वो बच्चा घर पे भी फिज़िकल मटेरियल से प्रैक्टिस कर, कर पाए स्क्रीन टाइम को कम करने के लिए। फिर जो स्टडी मटेरियल है that you will get as graded study material. Graded का मतलब क्या है कि काफ़ी बच्चे ये बुक खरीद लेते हैं, बुक में क्या होता है एक साथ 500 क्वेश्चन है, उसे ये नहीं समझ आता कौन सा क्वेश्चन मैं करूँ कौन सा क्वेश्चन छोड़ूँ, और इसकी वजह से उसकी प्रिपरेशन डीरेल हो जाती है। बट यहाँ पे we will be giving you curated material because जो बच्चे हैं उनकी कैपेसिटी अलग अलग होती है पढ़ने की, कोई आठ घंटे पढ़ पाता है, कोई बारह घंटे पढ़ लेता है, प्लस उनके पास टाइम अवेलेबिलिटी अलग अलग होती है। कुछ बच्चा स्कूल में मान लिया उसे छः दिन नहीं जाना पड़ता, या फिर कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जिनका ट्रैवलिंग टाइम कम होता है तो उनके पास ज़्यादा टाइम अवेलेबल है। तो इसलिए हमने जो मटेरियल है उसको ग्रेड कर रखा है कि एक्सरसाइज वन हो गया, एक्सरसाइज टू हो गया, एक्सरसाइज थ्री हो गया, फिर डी पी पीज हो गया, फिर एक एक्स्ट्रा एज करके और एक्स्ट्रा मटेरियल है। Each and everything we will provide. और कोई हमारे एडमिशन ले रहा है तो उसे किसी भी तरह का कोई भी मटेरियल या बुक खरीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो हमने मटेरियल दे रखा है वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिव है। And I can safely say कि 99.99% बच्चे इसी को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, मतलब इतना ज़्यादा एग्जॉस्टिव है। बट उसको पूरा कंप्लीट करना ज़रूरी भी नहीं है। अगर कोई बच्चा मान लीजिए उसको 50% भी कंप्लीट करता है तो भी उसकी रैंक आराम से 2000 के अंदर आ जाएगी, मतलब ऑल इंडिया रैंक 2000 के अंदर आ जाएगी। तो इसलिए ग्रेडेड मटेरियल का ये फ़ायदा है कि हमारे पास जितना टाइम अवेलेबल है उसके हिसाब से हम एक एक एक्सरसाइज करते जा सकते हैं, ठीक है। Then let's move to next point, that is doubt solving is best in competition in online and offline both mode. बच्चे का जैसे जो भी मटेरियल मिलेगा उसका हमने वीडियो एंड टेक्स्ट सोल्यूशन पूरा दे रखा है, ये ठीक है, तो बच्चा अपने आप समझ समझ सकता है, उससे उसके कॉम्प्रिहेंशन भी बेटर होता है। फिर भी अगर कोई डाउट है तो वो हमारे पास डेली जूम लाइव सेशन होता है एक सर्टेन स्लॉट में, वहाँ आके वो लाइव डाउट पूछ सकता है। किसी भी तरह का उसे थ्योरी में दिक्कत है या फिर जो मटेरियल हमने दिया है उसके अंदर कोई दिक्कत है तो वहाँ पूछ सकता है। और उसके बाद भी अगर वो मान लिया वो मिस कर देता है किसी भी रीज़न से, तो टेलीग्राम ग्रुप्स भी बने हुए हैं जहाँ पे बच्चा टाइप कर सकता है डाउट को अपने, या फिर पिक्चर खींच के भेज सकता है, या फिर वॉइस मैसेज के थ्रू वहाँ पे डाउट भेज सकता है। तो ये twenty four seven facility available है दोनों ही ऑनलाइन और ऑफलाइन वाले बच्चे के लिए, ठीक है। जो प्रिपरेशन है आज की डेट में वो हाईली टेक्निकल चीज़ें हो गई हैं, क्योंकि बच्चे के पास पढ़ने के लिए इतना ज़्यादा होता है, ज़्यादा होता है और टाइम तो उतना ही अवेलेबल है। अब पढ़ने के लिए ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि पिछले 10-20 साल में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं, और IIT JEE में क्या होता है कि जो क्वेश्चंस आते हैं हर साल नए क्वेश्चंस आते हैं, तो वो जो नए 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 क्वेश्चन आए हैं उसको हम usually each and every जो भी टीचर है, जो अच्छे टीचर्स हैं, वो क्या करते हैं कि उन क्वेश्चंस के बेसिस पे वो प्रैक्टिस कराते हैं आपके। तो हर साल आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन आते ही चले जा रहे हैं, तो वो थ्योरी में भी कुछ पार्ट ऐड हो जाता है, तो इसलिए जो बर्डन है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। तो इसलिए आज से जो 20 साल पहले प्रिपरेशन थी और आज प्रिपरेशन है, उसमें ये डिफरेंस है कि अभी कॉम्पिटिशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि अंडरस्टैंडिंग तो ठीक है, एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए आपको, सारे कॉन्सेप्ट को विदाउट समझे हुए हम अप्लाई नहीं कर सकते, बट फिर भी मैथमेटिक्स में बहुत तरह की मैनिपुलेशंस होती हैं, वो मैनिपुलेशन हमें याद रखनी पड़ती है काइंड ऑफ, और वो मैनिपुलेशंस जो हैं वो बढ़ते ही चला जा रहा है। Each and every year something will get added, but जो टाइम है वो बच्चे के पास तो उतना ही अवेलेबल है जितना 20 साल पहले अवेलेबल था। तो इसलिए आज की डेट में जो बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है उसका every hour is very important, क्योंकि अगर वो एक दो घंटा छोड़ देगा तो कुछ ना कुछ डेंट लग जाएगा प्रिपरेशन में। तो इसलिए उसको ये पता होना चाहिए कि कहाँ पे उसका टाइम लीक हो रहा है, मतलब किसी भी ऐसी एक्टिविटी में उसका टाइम लीक नहीं हो रहा, भले ही वो पढ़ाई कर रहा है, बट ऐसा हो सकता है कि दो चीज़ें हैं, एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक कम इंपॉर्टेंट है, वो हो सकता है वो कम इंपॉर्टेंट वाली चीज़ पे ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहा हो। तो इसलिए guidance is very much required throughout the preparation journey preparation journey we require कि बच्चा लीक से ना हटे ताकि उसका टाइम वेस्ट ना हो, और जितना भी अवेलेबल टाइम है उसके अंदर वो बेस्ट क्या कर सकता है उसके लिए प्रॉपर उसको गाइडेंस की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। क्योंकि बच्चे के अंदर तो कुछ मिसकंसेप्शन भी हो सकता है कि मैं ये कर लेता हूँ तो ऐसे हो जाएगा, और बाद में मालूम पड़ा कि एक दो महीने बाद कि उसने बहुत सारा टाइम वेस्ट कर दिया, this is not optimum strategy. तो इसलिए ये बात समझते हुए जो हमारा बैच है उसमें हम वीकली गाइडेंस सेशन लगाते हैं कि बच्चे, ठीक है, एक तो हम ब्रॉड गाइडेंस सभी को देते हैं कि ये ये करना है, ये ये नहीं करना है, और 99% चीज़ें उसी के अंदर कवर हो जाती है क्योंकि हमें पिछले 20 साल का एक्सपीरियंस है। फिर भी अगर किसी बच्चे का स्टूडेंट स्पेसिफिक भी प्रॉब्लम्स होती है कि जो बाकी बच्चों को नहीं, एक बच्चे पर्टिकुलर बच्चे को है, तो वो इन गाइडेंस सेशन में आकर अपने डाउट दूर कर सकते हैं। तो यहाँ पे एकेडमिक और नॉन एकेडमिक दोनों ही तरह की बातें डिस्कशन की जाती है, and this is a very important factor. यहाँ पे हमारे सारे senior faculty and directors will be taking these sessions के जिसमें हम बच्चे के साथ वन टू वन बात करते हैं कि बच्चा अपनी डाउट पूछ सकता है। तो this is going to be a very important thing जो यूजली बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि उनके पास स्केल इतना बड़ा होता है स्टूडेंट का कि वो हर इंडिविजुअल बच्चे पे ध्यान नहीं दे सकते। या काफ़ी कोर्सेज ऑनलाइन भी ऐसे चलते हैं जिसमें मैसिव पाँच पाँच दस दस हज़ार बच्चे होते हैं, तो उनको एक एक बच्चे से बात करना is not possible. ऐसा हो सकता है कि एक बच्चे का जो प्रिपरेशन है उसको बहुत दिक्कत आ रही है, बट केवल दो मिनट का टाइम ऐसा हो सकता है कि उसकी प्रिपरेशन, जो उसकी प्रॉब्लम है उसको बिल्कुल ख़त्म कर दे और प्रिपरेशन उसकी स्मूथली जाने लगे। तो these are going to be a very important feature of this course which are not available elsewhere. फिर अब बच्चा जब पढ़ेगा तो डेफिनेटली इलेवेंथ में वो बोर्ड के भी एग्ज़ाम करेगा, तो हम बोर्ड से रिलेटेड भी सपोर्ट देते हैं बच्चे को। अब बोर्ड से related support physics, chemistry, mathematics and English के लेक्चर भी देते हैं। जो पांचवा सब्जेक्ट है वो because अलग अलग होता है तो वो बच्चे को खुद ही करना पड़ेगा। तो इससे रिलेटेड हम भी बच्चों को वीडियो प्रोवाइड करते हैं।
<clears throat> ताकि बच्चे का टाइम वेस्ट ना हो, जिसको चाहिए। मतलब काफ़ी बच्चे तो खुद ही बोर्ड्स कर लेते हैं, अपने स्कूल से उनका कवर हो जाता है, बट जिसको चाहिए हम ये क्लासेस भी एक्स्ट्रा प्रोवाइड करते हैं। फिर IIT JEE के अलावा भी बहुत सारे और एग्ज़ाम होते हैं, तो उनसे रिलेटेड हेल्प भी हम प्रोवाइड करते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो बच्चा हमारे यहाँ एडमिशन ले रहा है इस फीस के अंदर, उसका अगर जो इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहा है तो each and everything will be covered here. उसे कहीं पे भी बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई बुक नहीं खरीदना, कहीं से गाइडेंस नहीं लेने के लिए उसे इधर उधर नहीं भटक के अपना टाइम वेस्ट करना। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि जैसे आजकल ऑनलाइन इतना ज़्यादा अवेलेबल है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, तो वो इधर उधर लगातार सर्फिंग करते रहते हैं। और जैसा भी मैंने बताया कि इतना ज़्यादा बर्डन है कि बच्चे के पास ट्वेंटी फोर आवर्स कम है, तो उसमें उनका बहुत इंपॉर्टेंट टाइम इसी चीज़ में वेस्ट हो जाता है, इधर उधर गाइडेंस को ढूंढने में। फिर एक बंदा कुछ बोल रहा है, दूसरा बंदा कुछ बोल रहा है, तो उसमें वो कंफ्यूज हो जाता है। तो इसलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपका जो टाइम है वो केवल एक चीज़ में इन्वेस्ट होना चाहिए, एंड that is कि आप नॉलेज गेन कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो। बाकी ईच एंड एवरीथिंग के फॉर्म कब आएगा, फॉर्म कैसे भरा जाता है, क्या क्या क्राइटेरिया है, each and everything we will provide, हर तरह का गाइडेंस, ये ठीक है। इसलिए ये जो डब्ल्यू बी जे ई के टेस्ट है ये भी हम कराते हैं, और यू जी डबल ई के टेस्ट भी हम कराते हैं। बिट सेट होता है, जो बिट्स के जो इंस्टीट्यूट है, बिट्स पिलानी हो गया, इस तरह के, वो जो अपना टेस्ट लेते हैं उसके भी ये टेस्ट पेपर हम कराते हैं, ताकि बच्चे को इधर उधर ना भटकना पड़े, उसका टाइम वेस्ट ना हो। That is most important thing. इसके बारे में मैंने बोल दिया कि बच्चे को ऑथेंटिक गाइडेंस मिलता है। ऐसा नहीं है कि काफ़ी यूट्यूब पे ऐसे भी लोग हैं कि जो जस्ट व्यूज़ के लिए उल्टी सीधी बातें बोलने लगते हैं जो बच्चों को पसंद आए। ये ठीक, कुछ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको कुछ चीज़ें वो सुनना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम केवल वही चीज़ बोलेंगे जो उसके हित में है, चाहे उसे अच्छा लगे या ना लगे। अगर हम यहाँ पे ये नहीं बोलेंगे कि चार घंटे पढ़ के काम हो जाएगा, नहीं, आपको आठ से दस घंटे कंसिस्टेंटली डेली पढ़ना ही पड़ेगा। अब ये बात बहुत सारे बच्चों को जो काइंड ऑफ कामचोर होते हैं उनको अच्छी नहीं लगेगी, बट हम तो यही बात बोलेंगे, ठीक है। बट यूट्यूब पे you will find कि ऐसे बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए they will give you a strategy कि तीन घंटे में प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, और लास्ट में जाके बच्चे को पता लगा कि उसका तो पूरा कैरियर ही तबाह हो गया, क्योंकि आपके ये जो अगले दो साल हैं they are the most important part as far as your career is concern. जो आगे का तीस चालीस साल का कैरियर है, अगर आप इंजीनियरिंग के फील्ड में बनाना चाहते हैं तो ये दो साल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जितना बेटर प्लेटफॉर्म आपको मिलेगा, आपका जो फ्यूचर ग्रोथ होगी वो उतनी ही बेटर होगी। This we understand. तो बच्चे को भले ही अच्छा लगे या ना लगे, हम केवल वही बात बोलते हैं जो उसके हित में है, and that is the that that's what I mean by authentic guidance. फिर आजकल जैसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, इवन बड़े-बड़े जिनको यूनिकॉर्न्स बोलते हैं वो भी खोल खोल के बंद हो चुके हैं कोविड के दौरान। हाँ, we are the only one जिनकी टीम स्टेबल है। काफ़ी इंस्टीट्यूट में ऐसे हैं जो इंस्टीट्यूट चल रहा है बट हर साल उनकी फैकल्टी टीम चेंज हो जाती है। फैकल्टी टीम चेंज होने से क्या होता है कि वो जो प्रिपरेशन का पूरा इकोसिस्टम है वो उनका डिस्टर्ब हो जाता है। ये ठीक है, क्योंकि इकोसिस्टम तो फैकल्टी ही बनाती है। पहली फैकल्टी सेट आया मान लिया दो साल पहले, उन्होंने कुछ कुछ क्रिएट किया और it takes hell lot of time, मतलब ऐसा नहीं कि तीन महीने में क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि वो फैकल्टी क्लास भी लेंगे, तो जो भी टाइम बचा उन्होंने कुछ कुछ क्रिएट किया, थोड़े बहुत टेस्ट डालिए, फिर उसके बाद फैकल्टी टीम चेंज होगी। अब जो नई टीम आई उसने फिर वही चीज़ जीरो से स्टार्ट कर दी, फिर तीसरी टीम आई तो फिर उन्होंने वही चीज़ चालू कर दी। तो even if some institute are running for say past seven years, but because of this frequent change, मैं ऑनलाइन इंस्टीट्यूट की बात कर रहा हूँ, frequent change in faculty set, उनके पास अभी भी कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं है जो हमें पूरा इकोसिस्टम चाहिए होता है, टेस्ट का चाहिए होता है, डाउट क्लियरिंग का चाहिए होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे बोलते हैं ना कस्टमाइजेशन के हमने बहुत सारे छोटे-छोटे कोर्सेज बना रखे हैं जो बच्चे को बहुत हेल्प करता है उसके हिसाब से पढ़ने में जो भी उसकी रिक्वायरमेंट है। But we have already completed four cycles, चार साल हमें कंप्लीट हो गया है, and each cycle is getting better. मतलब जो भी हमारे पिछले साल का एक्सपीरियंस था उसमें जहाँ पे हमें लगता है कि बच्चों को अच्छा ये नीड और है, तो फिर हम उससे रिलेटेड एक कोर्स और लेके आ जाते हैं या उसका कोई ना कोई नया सोल्यूशन निकालें ताकि बच्चों को उस तरह की कोई गड़बड़ी ना हो, किसी भी तरह की कोई गलती ही ना मिले उसे, और उसका टाइम फुल्ली यूटिलाइज हो केवल नॉलेज गेन करने में। हमारी जो फैकल्टी टीम है वो पूरी स्टेबल है पिछले चार साल से, and we have created an excellent ecosystem for the student for JEE preparation. मतलब अगर कोई बच्चा सेम आईक्यू का हमारे सिस्टम में आता है वर्सेस कहीं और जाता है, तो because हमने हाईली कस्टमाइज्ड और बच्चे की नीड के हिसाब से चीज़ें बना रखी है कि उसके पास अगर कोई भी प्रॉब्लम है we will give you a solution, हमारे पास उसका सोल्यूशन ऑलरेडी अवेलेबल होगा। तो इसलिए उसका डेफिनेटली सेम आईक्यू का बच्चा अगर सेम मेहनत करें दो, तो हमारे यहाँ पे जो इंस्टीट्यूट में बच्चा पढ़ रहा होगा, because उसकी जो प्रिपरेशन है वो ज़्यादा इफेक्टिव एंड एफिशिएंट है, तो उसकी रैंक डेफिनेटली बेटर आएगी। नेक्स्ट is, इसी के बारे में मैंने बोला कि कस्टमाइजेशन है कि बच्चे की नीड के हिसाब से ऑफलाइन बैचेज में जो बड़े-बड़े बैचेज रन होते हैं या ऑनलाइन बैचेज भी ऐसे बैचेज हैं जहाँ दो-दो हज़ार बच्चे एक बैच में पढ़ रहे होते हैं, वो बस कहने के लिए पढ़ रहे होते हैं, मतलब this is no good than no better than YouTube पे पढ़ना। ये ठीक है, यूट्यूब पे हमने uh, मतलब जो हमारी फैकल्टी टीम है वो कोटा में डिकेड्स का एक्सपीरियंस है उनको, उन्होंने टॉप बैचेज में पढ़ाए हुए हैं जहाँ पे टॉप हंड्रेड में बहुत सारी रैंक निकलती हैं। उस नॉलेज लेवल को हमने यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट डाल रखा है, पूरा सिलेबस फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में उन बच्चों के लिए जो फाइनेंशियली अफोर्ड नहीं कर सकते।
तो अगर किसी, जैसे जैसे आजकल बहुत सारे सस्ते कोर्स भी आ गए हैं, सो कॉल्ड तीन हज़ार चार हज़ार के कोर्सेज है, बट उसमें एक एक बैच में पाँच सौ हज़ार बच्चे होते हैं और प्रैक्टिकली किसी से कोई इंटरेक्शन नहीं होता है। उससे बहुत बेटर और efficient course you can get free of cost in our YouTube channel जो Mohit Tyagi के नाम से है। वहाँ पे वो बच्चा जो नीडी बच्चा है, जो मतलब फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकता, वो वहाँ से पढ़ सकता है। बस उसे प्रैक्टिस के लिए कोई मटेरियल लेना पड़ेगा, डिस्टेंस लर्निंग मटेरियल ले सकता है या फिर बुक्स ले सकता है और एक टेस्ट सीरीज़ लेनी पड़ेगी। बाकी जो वीडियो में नॉलेज चाहिए वो हमने पूरा यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट डाल रखा है, तीनों सब्जेक्ट में जीरो से लेके एडवांस तक का पूरा। तो ये जो छोटे चार पाँच हज़ार के या दस हज़ार के कोर्सेज हैं उसको तो I will compare with our YouTube channel and that is much more efficient. मतलब यहाँ पे बच्चा अपने हिसाब से पढ़ सकता है, यहाँ पे केवल पढ़ाई की बात की गई है, ऐसा नहीं कि बच्चे को क्लास में बैठ के जोक सुना जा रहा है, उसका टाइम वेस्ट किया जा रहा है, इस तरह की चीज़ नहीं है जो यूजली लाइव क्लासेस में होता है, इन छोटे कोर्सेज में होता है। क्योंकि जो दो तीन हज़ार का कोर्स होता है उसको कोई भी ले लेता है, बहुत सारे बच्चे तो उसको खोल के देखते भी नहीं है। मतलब I have I have this data कि फिफ्टी सिक्सटी परसेंट बच्चे तो डेटा सॉरी कोर्स लेने के बाद वो कभी लॉगिन ही नहीं करते, ऐसा भी है। और बहुत सारे बच्चे नॉन सीरियस बच्चे जो प्रिपरेशन नहीं भी कर रहे होते वो क्लास में आके भी टीचर को डिस्टर्ब करते हैं कि ये सर ये डाउट बता दो, ये डाउट। तो उससे जो वहाँ पे जो पढ़ने वाला बच्चा है उसका मतलब सिलेक्शन भी होता है डेफिनेटली, बट उसके जो पोटेंशियल के हिसाब से रैंक आनी चाहिए वो काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। तो I will say कि अगर कोई बंदा फाइनेंशियली अफोर्ड नहीं कर सकता है तो हमारा एक यूट्यूब चैनल है, आप वहाँ से पढ़िए। वहाँ पे हमने पूरा सीक्वेंस ही बता रखा है एक वीडियो में कि आप किस किस चैप्टर को पहले पढ़ें, फिर उसके बाद क्या पढ़ें, उसके बाद क्या पढ़ें, पूरी स्ट्रैटेजी बता रखी है। फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चा हमारे यूट्यूब चैनल से कैसे पढ़ सकता है। <clears throat> कस्टमाइजेशन में डिफरेंट टाइप के कोर्सेज हैं, हमारा सी क्यूब है, प्रबल है, फास्ट लेन है। ये इस तरह की चीज़ें हैं कि बच्चे को अपनी नीड के हिसाब से वो इन कोर्सेज को यूज़ करके हाईली एफिशिएंट प्रिपरेशन कर सकता है। अब इसका मतलब क्या है तो वो मैं अभी समझाऊंगा तो समझ में नहीं आएगा, बट जब जब बच्चा जब बच्चा प्रिपरेशन करेगा, जब उसे नीड होगी तब उसे पता लगेगा कि इसका क्या फ़ायदा है, इसका क्या फ़ायदा है। ये स्पेशली उन बच्चों के लिए जो टेंथ से इलेवेंथ में जा रहे हैं। अब कंपटीशन एडवांटेज क्या है? सबसे पहले लर्न फ्रॉम एक्सपीरियंस फैकल्टी। हमारे यहाँ जो भी फैकल्टी है उन्हें डिकेड्स का एक्सपीरियंस है, कोटा में टॉप हंड्रेड में बहुत सारी रैंक निकाली हुई है। दूसरा master all three subject under one roof. अब इसमें ये होता है कि आज जो JEE का पेपर होता है वो मेंस का पेपर जो होता है, जैसे दो एग्जाम है मेंस एंड फिर उसके बाद एडवांस आता है। तो मेंस का एक तीन घंटे का पेपर होता है जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स होता है, ठीक है। अब वो तीन घंटे एक साथ मिलते हैं, उसमें ऐसा नहीं कि फिजिक्स अलग एक घंटा है, केमिस्ट्री अलग एक घंटा मिल रहा है, तीन घंटे हमें एक साथ मिलता है। तो उसमें बहुत ज़्यादा प्लानिंग लगती है कि बच्चा केमिस्ट्री में से दस मिनट बचा के मैथ में इन्वेस्ट करता है तो उसका ऑप्टिमम स्कोर आता है, इस तरह की चीज़ आती है।
तो एक सिस्टम में पढ़ने से क्या है कि उस तरह का जो इंटरप्ले है बिटवीन the subjects, ये ठीक है, that can be addressed very well. अगर बच्चा अलग-अलग जगह पे पढ़ रहा है, मानिए एक सब्जेक्ट उसने यहाँ पे पढ़ लिया, यहाँ पे पढ़ लिया, तो testing is also one of the very important factor, वो उसका जो पार्ट है वो बहुत वीक रह जाएगा। हमारे यहाँ पे ये जो टेस्ट बने हुए हैं, और टेस्ट भी मेंस में जैसे, अ, दस दिन पेपर होते हैं, दो दो शिफ्ट में, मतलब दस दिन में बीस पेपर आ गए, बीस तरह के पेपर जो है, कोई टफ आ गया, कोई ईजी आ गया, कोई मॉडरेट आ गया, बहुत तरह के कॉम्बिनेशन बनते हैं। तो हम जो टेस्ट लेते हैं उसमें हर तरह के कॉम्बिनेशन को एड्रेस किया जाता है, ताकि ऐसा ना हो इस बार जैसे, अ, JEE 2024 में, अ, जनवरी वाले अटैम्प्ट में ऐसा हुआ कि एक शिफ्ट में काफ़ी ईजी पेपर आ गया, उससे बहुत सारे बच्चों को उल्टा सीधा उनका प्रिपरेशन चला गया, बहुत अच्छा प्रिपरेशन चला रहा था बट उनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आया। तो इस तरह की सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस देने के लिए हम डिफरेंट टाइप के पेपर्स कराते हैं, that is also very important. तीन अलग, मतलब कि इसको मैं एक लाइन में ऐसे सम कर, कर सकता हूँ कि JEE का preparation is not physics plus chemistry plus mathematics अलग अलग, these are not three component, PCM एक साथ ही होता है। तो एफिशिएंट प्रिपरेशन के लिए, इकोसिस्टम के लिए यहाँ पे you will get all three at the excellent level. फिर जैसा मैंने बोला कि it is also very important कि प्रिपरेशन में बहुत सारे इकोसिस्टम होता है, डाउट क्लियरिंग सेशन हो गया, टेस्ट हो गया, मतलब एन नंबर ऑफ थिंग्स। तो हमने चार सक्सेसफुल साइकिल ऑलरेडी रन कर लिया, मतलब it is not like a we are starting, ये ऐसा नहीं है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट जो है कि जो अभी नई टीम के साथ स्टार्ट करेंगे तो they will promise कि हम ऐसा करेंगे, हम ऐसा करेंगे, उनकी लैंग्वेज में ये आएगा। और what we are saying कि हमने ऐसा किया है, we can do it, we will do it even better next time. जो भी हमारी लर्निंग होगी और जो भी थोड़े मोर थोड़े, अ, लूप होल्स रह गए होंगे किसी भी चीज़ में, या बच्चे की रिक्वायरमेंट नई तरह की कुछ आई होगी, तो उसको we will address in next cycle. हमने, अ, जब भी JEE का रिजल्ट आता है तो you will find हमारे यूट्यूब चैनल पे सबसे पहले हम each and everything, uh, openly transparently बताते हैं। फिर हमारा एक जो, अ, फेलिसिटेशन प्रोग्राम है जय घोष, वो इंडिया में हाईली पॉपुलर है, ऑलमोस्ट जो IIT में जाने वाला हर बच्चा है उसके बारे में उसको पता है, जहाँ पे हम अपने रिजल्ट्स को ओपनली डिस्प्ले करते हैं। तो जो हमारे रिजल्ट्स हैं वो हाईली जेन्युइन है। बाकी बहुत सारे इंस्टीट्यूट में ये you will find कि वो कोई भी एक नंबर बोल के चले जाएंगे, बस कुछ भी बोल दिया उन्होंने, and I need not to go into detail of that, everybody understands this. फिर prioritising students need over business, जैसे हमने बोला कि जो हमने पहले स्टार्ट किया था उसमें क्या किया था, हमने यूट्यूब चैनल पे पूरा कोर्स फ्री में डाला उन बच्चों के लिए जो बच्चे नीडी हैं, जो कहीं एडमिशन नहीं ले सकते, जो मतलब रहने के लिए डेढ़ लाख और, अ, फीस डेढ़ लाख तीन लाख रुपए कैसे भी अफोर्ड नहीं कर सकते, उन बच्चों के लिए हमने पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट डाला है। अ, because हमारे जो टीचर्स हैं इंक्लूडिंग मी, हम भी मिडिल क्लास बैकग्राउंड से, तो we understand it how difficult it is for a, uh, middle class student to arrange that kind of money.
तो इसलिए हमारा पहला इंटेंट तो बच्चे ही है। जब हमने पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट डाल दिया, अगर मान लिया हम इस यूट्यूब चैनल को आज बंद करें तो हमारा जो कोर्स का सेल है वो तीन से चार गुना एक ही दिन में हो जाएगा, because उससे हज़ारों बच्चे पढ़ के सेलेक्ट होते हैं every year. But we will never do it because हमारे लिए सबसे टॉप प्रायोरिटी वो बच्चा है कि अगर कोई पढ़ना चाहता है तो और उसके पास संसाधन का अभाव है तो जो कोचिंग वाला पार्ट है, जो उसकी लर्निंग वाला पार्ट है, that we will take care free of cost. तो इसलिए student first is our first priority. Comprehension solution of all need का मैंने बता दिया कि पूरा एक इकोसिस्टम होता है। अभी तो मतलब दूर से जो प्रिपरेशन स्टार्ट करेगा उसको तो ये लगता है कि भाई नॉलेज होना चाहिए, टेस्ट दो, हो गया। ऐसा नहीं होता, बहुत सारी और भी चीज़ें हैं विच यू will realise कि छोटे छोटे से पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because preparation इतना बड़ा बर्डन है और उसको एक लिमिटेड टाइम के अंदर फिट करना, तो हमारी each and everything should be highly optimised, जिससे बच्चे के पोटेंशियल के हिसाब से उसका बेस्ट रैंक आए। Then this I have talked many times कि यहाँ पे बच्चे की नीड के हिसाब, ऐसा नहीं कि एक बैच में बैठे हुए हैं सबको पढ़ाया जा रहा है। मान लिया वहाँ पे एक बिलो एवरेज बच्चा भी बैठा है, एक हाईली शार्प बच्चा भी बैठा है, तो टीचर यूजली बीच का रास्ता लेते हैं पढ़ाने के लिए ना। तो उससे क्या होता है कि बहुत सारा टाइम जो बिलो एवरेज बच्चे को जहाँ प्रैक्टिस करनी चाहिए थी और बहुत हाई फाई क्वेश्चन नहीं करने चाहिए थे, उसका वो टाइम भी कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, मतलब वो बहुत हाई फाई क्वेश्चन कर रहा है, इट इज़ लाइक कि ओलंपिक की तैयारी कर रहा है जबकि वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कम्पीट नहीं कर पा रहा है। और अदर वे राउंड ऑल्सो जो उसमें बहुत अच्छा बच्चा बैठा हुआ है, बहुत अच्छा in the terms of rank या इन टर्म्स ऑफ जिसको I Q बोलते हैं कि वो कंटेंडर है टॉप हंड्रेड रैंक का, तो उसको एवरेज एग्जाम्पल भी कराए जा रहे हैं क्योंकि क्लास के हिसाब से कराए तो उसका टाइम वेस्ट हो रहा है। तो यहाँ पे you will get कि जो भी बच्चे की नीड है उसके हिसाब से we will give him customise solution, ताकि उसका पूरा टाइम जो उसको नीड है उसी में स्पेंड हो। Sincere study, no time wastage. जैसे हमने बोला कि we don't want to be popular, we want to be effective. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि बच्चा अभी हम क्लास में जोक क्रैक करें, बहुत सारे टीचर्स जो हैं अपनी स्टोरी सुनाने लग जाते हैं कि हम ऐसे थे वो ऐसे थे। उससे क्या होता है कि मतलब किसी लेमैन के सामने बोलोगे उन्होंने तो बोलेगा अच्छा है ये तो इंगेजिंग टीचिंग है, ये तो उसी से बच्चे का इंटरेस्ट बनाता है। ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो पढ़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है। और इंटेंस का मतलब ये कि जो डेढ़ घंटे का लेक्चर है उसमें कुछ चीज़ हमने समझाई तो एक फ़्लो बना, हमारा माइंड डेप्थ तक गया सीखने के लिए। अगर उसमें कुछ हम उल्टी सीधी हल्की फुल्की बातें कर दें तो एकदम वो जो लर्निंग है वो एकदम ब्रेक लग गया उसमें। जो जो सिंसियर बच्चा होता है उसको बहुत ही गुस्सा आता है जब भी क्लास में हम उल्टी सीधी बात कर बात करते हैं तो उसका फ्लो टूट जाता है, फिर उसको वापस उसी फ्लो में लाने में डिफिकल्टी होती है। बट जो एवरेज बच्चे होते हैं, काफ़ी बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जो प्रिपरेशन केवल कहने के लिए कर रहे होते हैं, उनका कोई रियल इंटेंट नहीं होता प्रिपरेशन, उनको बहुत मज़ा आता है ऐसी चीज़ों में। तो हमारे इंस्टीट्यूट में बिकॉज जैसा हमने बोला कि ये जो नेक्स्ट टू ईयर हैं, they are the formative years for a student, जो उसकी आगे की लाइफ है वो काफ़ी कुछ इस पर डिपेंड करती है। तो वी डू नॉट वांट कि बच्चा की कोई भी लर्निंग यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ हो। जैसे मैंने बोला कि कोर्स इतना है तो हमें वही ख़त्म नहीं कर सकते गिवन टाइम के अंदर, उसी में हमें हाईली कस्टमाइज़ करके चीज़ों को पिक करना पड़ता है कि ये छोड़ो, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसे करके कस्टमाइज़ करना पड़ता है क्योंकि टाइम अवेलेबल नहीं। उसके अंदर भी अगर हम एक डेढ़ घंटे की क्लास में पंद्रह बीस मिनट हा हा ही ही में निकाल दें, किसी को जोक क्रैक कर रहे हैं, लड़के लड़की की बात हो रही है, इस तरह का यू विल फाइंड ऑनलाइन पे बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं, तो वहाँ पे उस एनवायरनमेंट में नॉन सिंसियर बच्चे को तो बहुत मज़ा आएगा। एंड I will say कि जो नॉन सिंसियर बच्चा है उसे उधर ही जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपका IIT JEE एम नहीं है और आप हो सकता है कि पेरेंट्स के प्रेशर में प्रिपरेशन कर रहे हैं या और किसी भी रीज़न से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ पे हाईली इंटेंस एकेडमिक पढ़ाई होगी, वो उसके लिए बहुत बोरिंग हो जाएगी, उसको साल काटना मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसा जो नॉन सिंसियर बच्चा है उसको तो ऐसे ही एनवायरनमेंट में जाना चाहिए जहाँ कम से कम उसका माइंड फ्रेश रहे। बट जो पढ़ने वाला बच्चा है वो देखो, अगर अभी मज़े करेगा तो बाद में वो सफ़र करेगा, अभी अगर वो अपना फुल हंड्रेड परसेंट देगा तो ऑफकोर्स बाद में उसका फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे हमारा जो फोकस है वो केवल स्टडीज़ पे है, मतलब हम कोई ऐसा हल्की फुल्की कभी इक्का दुक्का once in a blue moons बात हो गई तो ठीक है, but it is not like कि डेढ़ घंटे क्लास में डेली हमारे पंद्रह बीस मिनट वेस्ट हो रहा है। यदि हमारे पास तो टाइम का अभाव है, हम तो और ज़्यादा चीज़ें देना चाहते हैं, बट वो टाइम ही नहीं है जो बच्चा लिमिटेड टाइम में कर पाए। लीडिंग इन इनोवेशन का मतलब ये है कि जैसा हमने बोला कि बच्चे की जैसे जैसे रिक्वायरमेंट चेंज हुआ, या फिर हमने और भी चीज़ देखा कि ये जो फिक्स्ड मॉडल पिछले बीस पच्चीस साल से चला आ रहा है, दिस इज़ नॉट एफिशिएंट, इसमें क्या क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, किस तरह के कोर्सेज बना सकते हैं, दैट वी हैव डन. या फिर IIT भी लगातार चेंज हो रहा है, पिछले तीन चार साल में बहुत सारी चीज़ें उन्होंने स्ट्रैटेजीज चेंज की हैं, तो उसमें रिस्पॉन्ड करना we are the first one के जो हर हमेशा रिस्पॉन्ड करते हैं। ट्वेंटी फोर में भी JEE ने अपना सिलेबस चेंज किया और we were the first one के हमने एक हफ्ते के अंदर नए सिलेबस पे हमने मटेरियल निकाल दिया। Noble intent, genuine advice, social work. जैसे हमने बोला कि सोशल वर्क हमारा यूट्यूब चैनल है जहाँ पे कोई भी बच्चा फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकता है। जेन्युइन एडवाइस का मतलब क्या है कि हम वो बात नहीं करेंगे जो बच्चे को अच्छी लगे, हम वो बात करेंगे जो उसके लिए अच्छी हो, चाहे उसे अच्छी लगे या ना लगे। तो दैट ऑल्सो मैटर्स. <clears throat> मतलब ऐसा नहीं कि बच्चा अभी अप्रिशिएट करे, अगर वो यहाँ से पढ़ के जा रहा है तो वो दस साल बाद भी अप्रिशिएट करे कि जो मेरे को वैल्यूज़, जो मेरे को सिस्टम वहाँ पे दिया गया उसने IIT JEE में तो ऑफकोर्स हेल्प किया, बाद में भी लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। ओके, अब हम बात करते हैं कि कंपटीशन, ये तो ऑनलाइन वाली मैक्सिमम चीज़ें थी, कंपटीशन ऑफलाइन और बाकी के जो ऑफलाइन हैं उनमें मेजर डिफरेंस क्या है, लेट्स टॉक अबाउट इट. सबसे पहले we have a full fledged hundred से भी ज़्यादा कंप्यूटर की एक लैब है हमारे पास, जहाँ पे बच्चा बैठ के अपनी सेल्फ स्टडी कर सकता है, क्योंकि स्टडी सेंटर पे बैठ के भी पढ़ाई कर सकता है। और जैसा मैंने बोला कि अगर कोई बच्चा ऑनलाइन का कुछ सपोर्ट लेना चाहे थोड़ा बहुत, तो वो हमारे यहाँ जैसे काफ़ी पेरेंट्स अपने बच्चों को मोबाइल नहीं देते हैं ताकि उसका टाइम वेस्ट ना हो, तो ऐसे केस में अगर वो लेक्चर देखना चाहता है तो हमारी लैब में बैठ के कुछ लेक्चर देख सकता है, या और किसी भी तरह का सपोर्ट वो लेना चाहता है तो वहाँ ले सकता है। सेल्फ स्टडी करना चाहता है तो वहाँ कर सकता है, क्योंकि काफ़ी बच्चे क्या होते हैं एक बार रूम पे जाके वो सो जाते हैं, ठीक है, उनका टाइम एफिशिएंटली नहीं जाता है, लेट गए तो नींद आ गई। सेंटर पे बैठ के पढ़ाई करेंगे तो डेली बाकी बच्चों को देख के भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि वो पढ़ रहा है लगातार आठ घंटे से तो मैं भी पढ़ रहा हूँ, पढ़ सकता हूँ। तो इसलिए हमारे सेंटर पे वो सेल्फ स्टडी कर सकता है, क्लासेस के अलावा भी डेली आके पढ़ सकता है। दूसरा, all practice test are in CBT mode. अब जो JEE का पेपर होता है वो कंप्यूटर बेस्ड होता है। इवन जो सबसे पॉपुलर इंस्टीट्यूट्स हैं, पॉपुलर मतलब जिनके पास सबसे ज़्यादा बच्चे हैं इंडिया के पास में, इंडिया के अंदर जिनके पास में सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, वो भी पूरे साल में कंप्यूटर बेस्ड एक दो टेस्ट कराते हैं। ये ठीक है, टॉपर्स का तो हो सकता है कि वो तीन चार टेस्ट करा देते हैं, बट जो मैक्सिमम बैचेज हैं, जो नीचे की जनता है, उसके लिए पूरे साल में एक या दो टेस्ट कराते हैं। हमारी अपनी लैब है तो हम जितने भी साल में पूरे दस बीस टेस्ट लेंगे वो सब कंप्यूटर बेस्ड लेंगे, ताकि जब एक्चुअल एग्जाम में कंप्यूटर आए तो वो बच्चा डरे ना, उसके हाथ ना कांपे, हाईली एफिशिएंट हो वो कंप्यूटर को देखने में, हाईली जिसको बोलते हैं ना कि उसे ईज टू यूज़ हो। तो इसलिए सारे टेस्ट ये लेते हैं। तो मतलब ऐसा है कि नॉलेज तो ठीक है, बट नॉलेज को फिर कन्वर्ट करने के लिए रिजल्ट में जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करें उससे भी फेमिलियरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो that you are going to get. तीसरा, online support for customization and missed classes. जैसे हमने बोला कि काफ़ी ऐसा होता है कि प्रिपरेशन के दौरान ऑफकोर्स इंटेंस प्रिपरेशन होता है, कोई बच्चा तीन दिन के लिए बीमार पड़ गया है, कहीं जाना पड़ गया, तो उससे जो कॉन्टिन्यूटी ब्रेक होती है काफ़ी जगह पे उसका कोई यूजली तोड़ नहीं होता, कोई उसका सपोर्ट नहीं होता। और हमारे यहाँ पे डेफिनेटली क्या है कि वो बच्चा ऑनलाइन क्लासेस, वही तीन लेक्चर्स आपके ऑनलाइन वाले में भी एफिशिएंट वे में वो कवर कर सकता है, ताकि उसका वो फ्लो ना टूटे। ठीक है, courses run under the supervision of highly experienced team. जैसे हमने बोला कि हमारी जो फैकल्टी टीम है उनको कोटा में डिकेड्स का एक्सपीरियंस है पढ़ाने में, और हर तरह के बच्चे को हमने पढ़ाया, चाहे रैंक वन हो, चाहे दस हज़ार रैंक हो, दो हज़ार रैंक हो, एक लाख रैंक हो, उन मतलब बीस पच्चीस साइकिल हमने देखा है बच्चों को, और हमें पता है कि क्या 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 दिक्कत आती है बच्चे को, कैसे एफिशिएंट वे में पढ़ाया जा सकता है। तो वो जो एक्सपीरियंस है, ये ठीक है, नॉलेज हो सकता है किसी टीचर को हो, बट वो जो एक्सपीरियंस वाला पार्ट है that you are going to get here along with knowledge. Knowledge तो है ही डेफिनेटली, uh, उसके साथ जो ये वाला एक्सपीरियंस है कि क्या इकोसिस्टम बनना चाहिए बच्चे के मैक्सिमम बेनिफिट के लिए, तो सब कुछ उस गाइडेंस के अंदर रन होगा। And we will take care कि कहीं पे कोई भी किसी तरह की दिक्कत ना हो, किसी बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। काफ़ी जगह पे तो ऐसा होता है कि टॉप इंस्टीट्यूट और कहीं है, माने सेंटर उसका कोटा में है, और इधर उधर जो सेंटर होते हैं वहाँ पे अपने हिसाब से काम चल रहा है, that you can understand.
ठीक है, अब ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन में जल्दी जल्दी मैं बोलूँगा। कोविड में काफ़ी ऑनलाइन जिसे बोलते हैं बदनाम हो गया। उसका रीज़न ये था कि एक प्राइमरली रीज़न तो ये था कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट रेडी नहीं थे, तो उन्होंने कुछ भी अध पक्की सी चीज़ बच्चों के सामने प्रेजेंट की, तो जो which was not not efficient of course. हमने यूट्यूब चैनल पे पढ़ाने का हमें डिकेड्स का एक्सपीरियंस था, तो हमने कोविड के स्टार्ट होते ही बेस्ट सर्विसेज दी IIT JEE के फील्ड में। Uh, दूसरा ये था कि पेरेंट्स की तरफ से भी जैसे बच्चे को कहीं बाहर निकलना अलाउ नहीं था, पूरे दिन घर पे बैठ के कंप्यूटर के सामने पढ़ना डेफिनेटली इस एज में जिसमें बच्चे में एनर्जी ज़्यादा होती है, वो थोड़ा बहुत इधर उधर कूद फांद करना चाहता है, तो वो बंद गया तो हो सकता है कि उसका फोकस थोड़ा लूज़ हो गया। बट आज की डेट में that is not there. मतलब आज की डेट में बच्चा की जो सोशल नीड होती है इंटरेक्ट करने की, वो तो कर ही सकता है। अगर ऑनलाइन घर में बैठ के पढ़ रहा है तो भी वो बाहर शाम को एक घंटे टहलने जा रहे हैं या फिर एक इंटरेक्शन स्कूल्स में हो रहा है, तो वो जो सोशल नीड सोशल नीड वाली डायमेंशन है that is satisfied. तो अब वो दिक्कत नहीं है फोकस वाली, क्योंकि एक दिन में मतलब फोकस का तो ये है कि जो बच्चा IIT JEE के लिए पढ़ेगा, जैसा मैंने बोला कि लोड बहुत ज़्यादा है और अवेलेबल टाइम कम है, तो वो तो ग्रेस्प करता रहता है कि गैस्प करता रहता है कि कहीं से मेरे को एक घंटा मिल जाए आराम से अपने माइंड को शांत करने के लिए, तो उसको ये दिक्कत नहीं होती कि उसके मोटिवेशन है पढ़ने का नहीं। Of course over a period of two year every day discipline से आपको अगर आठ दस घंटे पढ़ना है तो आपको हाईली मोटिवेटेड होना ही चाहिए। तो कंप्यूटर के सामने बैठने में मोटिवेशन नहीं आता, इसका तो कोई क्वेश्चन नहीं उठता। तो इतना तो सेल्फ मोटिवेशन होगा ही होगा जो बच्चा दो साल पढ़ेगा कि वो कंप्यूटर के सामने अकेला बैठ के, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को नॉलेज की क्यूरोसिटी इतनी होती है, उनको इतना मज़ा आने लगता है जब वो नई नई चीज़ें सीख रहे होते हैं, वो भूल जाते हैं कि मीडियम क्या है, क्लास में बैठे हैं। क्लास में तो ऐसा हो सकता है कोई दूसरा बच्चा उसको डिस्टर्ब कर रहा हो, कोई इधर उधर से पीछे बातें कर रहा हो, उसका जो ध्यान है वो भंग हो रहा हो और उसको कॉन्सेंट्रेट ना कर पा रहा हो। अगर नॉन सीरियस बैच में फिर तो ऑफलाइन में उसकी बैंड ही बज जाएगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हाँ ही कर रहे होंगे, उसे समझ में नहीं आ रहा होगा, टीचर भी जल्दी जल्दी निकल रहा होगा कि चुटकुले क्रैक कर रहा होगा, तो बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंट भी है। तो that problem is not there. Unprofessional institute, काफ़ी जो छोटी जगह पे इंस्टीट्यूट होते हैं वो बहुत ज़्यादा अनप्रोफेशनल होते हैं, मतलब आ, क्योंकि यूट्यूब के माध्यम से हम तो पूरे देश से जुड़े हुए हैं, तो हर सिटी का बच्चा बताते हैं कि यहाँ पे हमारे इंस्टीट्यूट में ये हो गया कि फिजिक्स वाले सर ने पहला चैप्टर तो दो महीने पढ़ाया और उसके बाद लास्ट के मंथ में पांच चैप्टर ख़त्म कर दिए एक साथ ही, ऐसा होता रहता है, इस तरह की चीज़ें होती रहती है। या फिर तीनों सब्जेक्ट के अच्छे टीचर मिलना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, ठीक है, कि तीनों ही टीचर अच्छा हो जिसके साथ ट्यूनिंग हो सके। कभी कभी ऐसा भी होता है कि तीनों टीचर अच्छे हैं, स्टार्ट भी किया बट उनमें फ्रिक्शंस आ गए, वो बीच में कोर्स छोड़ के चले गए, या फिर मान लिया नंबर ऑफ स्टूडेंट सफिशिएंट नहीं आए तो किसी ने कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया तो फिर उनकी टीम टूट गई। और इस तरह के बहुत सारे हुआ है कि एक बच्चे की मान लिया केमिस्ट्री की क्लास तीन तीन महीने तक नहीं हो रही है क्योंकि केमिस्ट्री के टीचर ही नहीं है, वो जुगाड़ने की कोशिश करें, तो बच्चे का तो कैरियर दाव पे लगा हुआ है। तो इसलिए जो छोटे शहरों में इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी वायबिलिटी पे इसलिए बहुत ज़्यादा दिक्कत है। ऑनलाइन और ऑफलाइन में अगर बात करेंगे तो definitely online is much more efficient, क्योंकि ऑफलाइन में बच्चे का ट्रैवल टाइम भी होता है, चाहे कितना भी पास में हो, पहली सीट पे बैठने के लिए कुछ बच्चे ज़्यादा जल्दी जाते हैं या क्लास ख़त्म हो गई तो साथियों से खड़े होकर दस पंद्रह मिनट तो बात करते करते कम से कम एक दो घंटा हमारा ऑफलाइन में आने जाने में एक्स्ट्रा खर्च होता है, ठीक है। प्लस ऑफलाइन में जैसा हमने बोला कि टाइम अवेलेबल कम होता है, जो डेढ़ घंटे की क्लास है उसमें हो सकता है कि टीचर पाँच मिनट लेट आए, पाँच मिनट जल्दी छोड़ दें, बच्चे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, कुछ नॉन सीरियस बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इस तरह से टाइम लीक होता ही चला जाता है। तो ऑनलाइन में हमारे पास ज़्यादा टाइम अवेलेबल होता है, तो जिसमें हम ज़्यादा तरह के क्वेश्चंस करा सकते हैं, ज़्यादा डिटेल में इस एक्सप्लेन कर सकते हैं ताकि बच्चे को बेटर समझ में आए, ठीक है। ये मैंने बोल दिया कि अगर ज़्यादा टाइम अवेलेबल है ऑनलाइन में तो ऑफकोर्स एक्सप्लेनेशन ज़्यादा होगा ताकि बच्चे को सॉलिड जो बेस है वो उसका प्रिपरेशन का बने। और ट्रैवल टाइम में अगर मान लें कि स्पेशली मेट्रो सिटीज़ में तो दो दो तीन तीन घंटे लग जाते हैं। अगर किसी बच्चे को डेली दो घंटे एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, जो बच्चा ऑनलाइन घर पे बैठ के पढ़ रहा है डेली एक्स्ट्रा मिल रहा है उसको दो घंटे, तो वो दो घंटे में तो मतलब IIT में तो एक घंटे में लगभग पच्चीस क्वेश्चन करने पड़ते हैं, तो दो घंटे में पचास क्वेश्चन हो गए, तो पचास के नहीं भी तो हम मान लें चालीस क्वेश्चन हो गए, तो every day forty questions over a period of two years, thousands of questions का एक्सपोजर ज़्यादा होगा उस बच्चे को जिसके पास ज़्यादा टाइम अवेलेबल है। तो that is also going to create a huge difference जब लास्ट में रैंक आएगा, ठीक है। ऑनलाइन में डेफिनेटली कस्टमाइजेशन बेटर तरीके से किया जा सकता है नीड के हिसाब से, कि अगर किसी बच्चे के बेस वीक है तो उसको आराम आराम से पढ़ के ज़्यादा बेसिक लेवल के ज़्यादा एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करनी होती है, तो यहाँ पे उस तरह के courses and material is available ताकि बच्चा अपने हिसाब से पढ़े। No teacher no no black box, मतलब ऑफलाइन में तो क्या होता है कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट क्या होते हैं बड़े बड़े, वो अपने रिजल्ट दिखाते हैं हमारा ये हो गया, हमारा इतने बच्चे सेलेक्ट हो गए। बट हमें ये भी सोचना चाहिए कि अच्छा जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं वो तो पहले एक दो बैचेस से हुए होंगे, तो उनमें जो टीचर पढ़ा रहे हैं नीचे भी वही टीचर अवेलेबल हैं, मतलब उस इंस्टीट्यूट से कितने सेलेक्ट हुए हैं। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होना चाहिए कि जो बैच हमें मिला है, मान लीजिए मेरे को आठवें नंबर का बैच मिला, उससे कितने सेलेक्ट हुए हैं। ऐसा हो सकता है कि आठवें नंबर के बैच से लास्ट ईयर कोई सेलेक्ट ही ना हुआ हो, क्योंकि हो सकता है कि वहाँ पे बच्चे नॉन सीरियस टाइप के हों, या फिर फैकल्टी भी of course lower order batches में ऐसी दिया जाता है कि जिनको मतलब बच्चे वहाँ पे अगर नॉन सीरियस टाइप है तो उन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज चाहिए नहीं होता, तो फैकल्टी कॉस्ट पे भी बचाया जाता है। तो उस तरह की चीज़ें मेरे ख्याल से सभी पेरेंट्स वगैरह को स्पेशली समझ में आती होगी कि एवरेज आउट करने के लिए जो टॉप बैच में फैकल्टी पढ़ाते हैं हाईली हाईली पेड, तो उसको एवरेज आउट करने के लिए जो नीचे फैकल्टी जाएंगे, क्योंकि बच्चा उनको फंसा नहीं सकता नॉलेज में, क्योंकि बच्चे को खुद नॉलेज नहीं है, उसका बेस कमज़ोर हो सकता है, नॉन सीरियस बच्चे हो सकते हैं, तो वहाँ पे रिजल्ट हो सकता है कि हाईली कॉम्प्रोमाइज़। और दूसरा चीज़ ये भी होता है कि ऐसे बैचेज में अगर कोई सिंसियर बच्चा फंस जाता है तो अब उसे क्या है कि उसे पूरा इनपुट दिया ही नहीं जा रहा है, क्योंकि वहाँ तो बच्चे मैक्सिमम उसकी जो क्लास में बच्चे हैं वो फन चाहते हैं, तो टीचर भी उसी तरीके से करेगा, क्योंकि टीचर की वहाँ पे फीडबैक होता है कि बच्चे खुश रहने चाहिए, तो वो भी वहाँ पे इस तरह का इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं कि सब बच्चे खुश रहें। तो ऐसे में अगर कोई सिंसियर बच्चा है तो वो फंस जाता है। अब वहाँ पे तो क्या होता है कि शफलिंग टेस्ट होते हैं। अब उस बच्चे को जब पूरा नॉलेज ही नहीं मिला तो वो टॉप बैच वाले बच्चे से वैसे ही कम्पीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसे तो उसका तो डेली टाइम लीक हो रहा है, प्लस एग्जाम्पल कम कराए जा रहे हैं, लोअर लेवल के एग्जाम्पल कराए जा रहे हैं, पेपर में तो टफ क्वेश्चंस भी आएंगे, तो वो फिर नहीं कर पाएगा, तो वो कभी ऊपर वाले बैच में जा ही नहीं पाएगा। तो जो लोअर ऑर्डर बैचेस हैं, वैसे तो वो होमोजीनियस ही बैचेस ही होते हैं, मतलब मैक्सिमम बच्चे उसमें नॉन सीरियस ही होते हैं, बट जो दो चार पढ़ने वाले बच्चे हैं वो यहाँ पे हाईली कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है उनका जो कैरियर है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। यहाँ पे हमारे यहाँ पे क्या है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हो सकते हैं, टीचर भी अच्छे हैं, बट उनकी समहाउ ट्यूनिंग नहीं बैठ रहा है। हमारे यहाँ पे क्या है, अब यूट्यूब चैनल पे देख लीजिए आप कैसे पढ़ाया जाता है, और अगर आपका ट्यूनिंग बैठता है कि आपको लग रहा है कि हाँ समझ में आ रहा है कि जो पढ़ाया जा रहा है, तो यू कैन टेक एडमिशन. मतलब ऐसा कोई ब्लैक बॉक्स नहीं है कि क्लास में जाके पता लगेगा एक दो हफ्ते बाद कि कैसे टीचर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑनलाइन में ऑफकोर्स कोई लोअर ऑर्डर बैच की टेंशन नहीं है, सभी को एक ही तरह का कोर्स अवेलेबल है। मतलब अब उसमें से वो अपने हिसाब से क्या-क्या चीज़ें करना चाहता है, क्या-क्या चीज़ें पिक एंड चूज़ करना चाहता है, that is a different thing, ठीक है। टॉप बैचेस इंस्टीट्यूट, हाँ मतलब काफ़ी ऑफलाइन बैचेस में भी मतलब हमारे पास ऐसे बच्चे हैं टॉप इंडिया, मतलब इंडिया के जो इंस्टीट्यूट है उनके टॉप बैच के ऐसे बच्चे हैं जो एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट या पूरे सब्जेक्ट, तीनों सब्जेक्ट में हमारी हेल्प ले रहे हैं, जो हमसे पढ़ के, क्योंकि यहाँ पे डिटेल में पढ़ाया जाता है, ज़्यादा एग्जाम्पल कराए जाते हैं, ज़्यादा आसानी से समझाया जाता है, फिर वो उस बैच में वहाँ क्लासेस अटेंड नहीं करते, बट वहाँ के टेस्ट में they are performing much better. Okay, अब आ जाते हैं हम इस वीडियो के मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पे, and that is the general points. अब हम जनरल पॉइंट्स आते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत तरह के मिसकंसेप्शन हो सकते हैं प्रिपरेशन को लेके। तो सबसे पहले है कि take preparation seriously from the start, no backlog. जो प्रिपरेशन है, मतलब दस लाख बच्चे JEE देते हैं और साइंस स्ट्रीम में जो JEE के लिए एलिजिबल बच्चे होंगे वो तो मेरे ख्याल से कम से कम साठ सत्तर लाख होंगे, तो बाकी चालीस पचास लाख तो हिम्मत भी नहीं करते JEE की प्रिपरेशन करने की। अब दस लाख लोग हिम्मत करते हैं, उस दस लाख में से भी जो मेन आई आई टीज़ हैं, मतलब एक आई आई टीज़ हैं, एक एन आई टीज़ हैं, IIT के अंदर लगभग दस हज़ार सीट्स हैं, तो मतलब एक परसेंट सक्सेस रेट है। तो पहले तो बहुत बड़े चंक ने तो ट्राई नहीं किया, फिर जिन दस लाख बच्चों ने ट्राई किया उसमें से भी एक परसेंट बच्चा सेलेक्ट होगा। तो ये तो एक हाईली स्पेशलाइज्ड क्लब हो गया परसेंटेज वाइज अगर हम बोलें तो।
अब इस क्लब का अगर आपको मेंबर बनना है तो you have to be serious and you have to be disciplined, focused. आपको अच्छी पढ़ाई करनी ही पड़ेगी। आप अपने आप को बाकी लोगों से कंपेयर नहीं कर सकते कि वो तो पिक्चर देखने जा रहा है तो मेरा भी मन कर रहा है। नहीं, you can not compare, क्योंकि इस दो साल के बाद जो आपको फल मिलेगा वो आपको बाकी लोगों से क्लास अपार्ट कर देगा वैसे भी। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए you should be highly motivated. अच्छा, टेंथ से इलेवेंथ में, टेंथ तक तो क्या होता है कि काफ़ी बच्चे ऐसा होता है कि पूरे साल नहीं पढ़ते, लास्ट के एक दो महीने में पढ़ के वो अच्छा कर लेते हैं। यहाँ पे it is going to be, it is not going to work like that. ऐसा यहाँ पे नहीं होगा कि हम शुरू में ध्यान ना दें बाद में दोबारा पढ़ लेंगे, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें इतनी, जैसे मैंने कई बार बोल दिया इस वीडियो में कि काफ़ी ज़्यादा पढ़ाने के लिए है। और तुम इसको ऐसे भी बोल सकते हो कि बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि मेरा मैथ अच्छा है तो सौ में से सौ मार्क्स आ गए मेरे, तो बोर्ड में सौ में से सौ सी बी एस ई के अंदर ही एक दो लाख बच्चों के आते हैं, तो बाकी यूपी बोर्ड और एमपी बोर्ड और ये सब मिलाएंगे तो बहुत सारे बच्चे हैं। उन एक दो लाख बच्चों में से भी जिनके सौ में से सौ मार्क्स आएंगे, जिनका सो कॉल्ड मैथमेटिक्स बहुत अच्छा होगा, केवल पाँच दस परसेंट बच्चे सेलेक्ट होंगे। मतलब उसमें भी ऐसा होगा कि आ, बहुत सारे, मतलब majority of the student ninety five percent बच्चे वो IIT के अंदर जा ही नहीं पाएंगे। तो केवल टेंथ की जो परफॉर्मेंस है उसके बेसिस पे मतलब हमें हवा में नहीं उड़ना चाहिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर हमें पता है कि सीरियसनेस क्या है तो हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ताकि हमारी जो प्रिपरेशन है वो शुरू से अगर हम सीरियस होकर पढ़ाई करेंगे तो डिरेल नहीं होगी, क्योंकि एक बार अगर डिरेल होगी तो उसको वापस पटरी पे लाना बहुत डिफिकल्ट है। जैसा मैंने बोला कि वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है पढ़ाई का, तो इसलिए इस बात का ध्यान है कि किसी भी तरह का कोई बैकलॉग ना हो। Start from eleventh itself, not twelfth, ये ठीक है, not after twelfth. बहुत सारे पेरेंट्स यूजली ऐसे बोलते हैं कि अभी मत कर, जब बारहवीं पास कर ले तब करना। अच्छा, अगर बारहवीं पास कर ली तो केवल एक ही बार अटैम्प्ट दे सकता है IIT JEE अगर एडवांस के एग्जाम के लिए, अगर उसको IIT में जाना है। और उस टाइम पे अप्रैल में तो या मार्च में तो हमारे पेपर ख़त्म होंगे और जनवरी, अगली जनवरी में हमारे पास JEE का मेंस का फर्स्ट पेपर आ जाएगा। तो मतलब उसमें हार्डली उसको आठ नौ मंथ मिलेंगे प्रिपरेशन के लिए। अब you can understand कि एक बच्चे ने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में प्रिपरेशन छोड़ दिया, मतलब यहाँ जो टाइम था, दो साल का जो टाइम था वो तो उसने मस्ती में काटा केवल बोर्ड की तैयारी करते हुए, ये ठीक है। और जबकि बाकी के बच्चे इसी टाइम ड्यूरेशन में डेली आठ से दस घंटे पढ़ रहे होंगे, तो वो तो बहुत आगे हो जाएंगे। अब वो जो दो साल बच्चों ने तैयारी की उसमें से काफ़ी बच्चे ऐसे भी होंगे जो ड्रॉप लेके थर्ड ईयर भी तैयारी करेंगे, क्योंकि या तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ होगा या फिर उनकी बेटर रैंक नहीं आई होगी। तो अब थर्ड ईयर में एक बच्चा ऐसे पहुंचा जो फ्रेश तैयारी अब करना स्टार्ट होगा, ठीक है, वर्सेज एक बच्चा जिसने दो साल तक डेली आठ दस घंटे तैयारी कर रखी है, अब उन बच्चों से कम्पीट करेगा ये बच्चा, तो कैसे कम्पीट कर लेगा?
और अगर मान लिया बहुत ही हाई आईक्यू है, अगर बहुत ही हाई आईक्यू है किसी बच्चे का, तो वो तो इलेवेंथ के साथ ही मैनेज कर सकता है आराम से। तो अगर किसी का बहुत हाई आईक्यू है तो भी उसकी रैंक कॉम्प्रोमाइज़ होगी। अगर सिलेक्शन हो भी गया, मान लिया उसने ड्रॉप ले लिया, तो ऐसा हो सकता है कि उसका पोटेंशियल 500 रैंक लाने का हो और उसकी रैंक 5000 है, ऐसा हो सकता है। तो मतलब कुछ ना कुछ तो डेफिनेटली कॉम्प्रोमाइज़ होगा। मतलब इट इज़ जस्ट लाइक कि हमारे पास इतना ज़्यादा वेट है, मान लिया हमें 500 किलो वेट उठाना है या 500 किलो वेट ए पॉइंट से बी पॉइंट में ट्रांसफ़र करना है, तो ड्रॉप ईयर में सब कुछ करने का मतलब क्या है कि हम पूरा 500 किलो उठा के चल दिए, ये ठीक है, वर्सेस हम उसको तीन चंक में तोड़ लें और एक एक बार में मान लिया डेढ़ सौ डेढ़ सौ किलो उठा के ले जाने, तो which one will be easier, anybody can understand. तो स्पेशली पेरेंट्स इस बात का ध्यान रखें, मतलब वो अपने बच्चे को इस सिचुएशन में ना डाल दें कि वो आगे कुछ कर ही नहीं सकता, मतलब उसके हाथ में चीज़ नहीं बची, क्योंकि आ, मतलब अपने जिसे बोलते हैं ना कि नॉलेज ना होने की वजह से बच्चा पे नहीं करना चाहिए। तो स्पेशली जो <clears throat> जो पेरेंट्स पुराने ज़माने के हैं या जिन्होंने अपना ज़माना देखा हो कि पढ़ने वाले तो एक साल में पढ़ के सेलेक्ट हो जाएंगे, उनको <clears throat> जो प्रिपरेशन का डायनेमिक्स है वो कुछ भी समझ में नहीं आता, इसीलिए वो ऐसी स्टेटमेंट दे रहे हैं। ठीक है, इनिशिएशन इज़ इंपॉर्टेंट. काफ़ी हमने ये देखा होगा कि किसी बच्चों को फिजिक्स से डर लगता है, किसी को मैथ से डर लगता है। आईक्यू तो हमें तीनों में एक जैसा ही चाहिए होता है, अगर किसी का फिजिक्स में आईक्यू चल रहा है तो उसका मैथ में भी चलना चाहिए, बट एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस ये आ सकता है जो उसको इनिशियल टीचर्स मिले हों, मतलब एक मान लिया मैथमेटिक्स वालों के साथ अगर ट्यूनिंग नहीं बैठी किसी भी रीज़न से, तो उसका मैथ वीक हो सकता है। तो इसलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो इनिशियल पढ़ाई किया जा रहा है उसमें जो हमारे टीचर्स हैं वो आ, उनके साथ हमारी ट्यूनिंग अच्छी हो। ठीक है, Competition will be with toppers, मतलब टेंथ तक तो जैसे हमने बोला कि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं हमारे 95% आए, 96% आए, तो अब जो कंपटीशन होगा वो बिल्कुल जो टॉपर्स क्रीम है बिल्कुल उसमें होगा, पूरी क्लास में नहीं होगा। मतलब हर शहर के जो टॉपर्स उठाए जाएंगे उनमें से यू विल बी कॉम्पीटिंग, तो it is going to be fierce. ठीक है, बट फियर्स होने का मतलब ये नहीं कि मैं डरा रहा हूँ, मैं तो बस आपको इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ कि यू शुड बी रेडी. ऐसा नहीं कि हम उसको हल्के में लें, कहने का मतलब ये। ठीक है, be practical, do not try to grab too much. बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं जब प्रिपरेशन करने के लिए मैं ये भी कर लूँगा वो भी कर लूँगा, पर देखो प्रिपरेशन JEE का जो नाम है, this is one of the toughest examination in the world, वो ऐसे ही नहीं बना है। ठीक है, क्योंकि ये रियली में डिफ़िकल्ट है और इसमें हमें सिस्टमेटिकली चलना पड़ेगा, प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। जैसे बोर्ड में तो हमें 95% देखने की आदत होती है, यहाँ तो 30% में आराम से सिलेक्शन हो जाता है। IIT एडवांस के अंदर thirty thirty forty percent marks में सीट मिल जाएगी हमको। तो उस तरह के जो मार्क्स हैं वो देखना पॉसिबल नहीं है यहाँ पे। आ, पहली चीज़ हो गई। दूसरा, do not try to grab too much कि मैं ये बुक भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, ये मटेरियल भी कर लूँ। शुरू में हो सकता है कि जब लोड कम हो तो हम थोड़े दिन कर पाएँ, बट उसके बाद अगर हम ज़बरदस्ती करने की कोशिश करेंगे टू मच मटीरियल, तो फिर हमारा बैकलॉग होना चालू हो जाएगा। और एक बार ये बैकलॉग के जिसे बोलते हैं ना कि सर्किल में गए तो फिर उससे बाहर ही नहीं आ पाएंगे। तो इसलिए we should be practical कि हम कोर्स के साथ ज़रूर चलें, भले ही हमारी चीज़ें हंड्रेड में से एट्टी ही कंप्लीट हो पाए, छोड़ दो, आगे चलो, अगले चैप्टर पे चलो, that is more important, ठीक है। फिर उसके बाद revise time to time, that is very important. Revision के लिए भी हमें डेली कुछ ना कुछ टाइम निकालना पड़ेगा आगे चल के। जैसे तीन महीने बाद जब हम रिवाइज करेंगे तो जो तीन महीने में पढ़ाया गया है क्यूमुलेटिव कोर्स, उसके नोट्स हमें रिवाइज करने पड़ेंगे, उसमें भी टाइम लगेगा। तो ऐसा नहीं कि जो हम नया पढ़ रहे हैं उसी में टाइम है, उसकी प्रैक्टिस में टाइम है, पुराने में भी हमें टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, वरना वो भूल जाएंगे लास्ट तक जाते आते। एंड ग्रिप प्रैक्टिस टेस्ट, मतलब ये तो ठीक है, और हर महीने कम से कम हमें एक या दो प्रैक्टिस टेस्ट जरूर देने चाहिए। अब कोचिंग में जाओगे तो वो लोग, इंस्टीट्यूट में जाएंगे तो वो लोग ऑफकोर्स अरेंज करेंगे टेस्ट, बट उन टेस्ट को देना ज़रूरी है। मतलब ऐसा नहीं कि यार मेरी प्रिपरेशन ये नहीं देता हूँ, क्योंकि टेस्ट भी बहुत सारी चीज़ें सिखाता है हमें कि एक्चुअल एग्जाम जो होगा उसमें प्रेशर अलग ही टाइप का होगा, उसमें अलग ही टाइप की गलतियाँ होंगी, तो उन्हीं गलतियों का हम एक रन कर रहे हैं, ट्रायल रन कर रहे हैं कि जो जो गलतियाँ हों वो यहीं आइडेंटिफाई हो जाएं, एक्चुअल एग्जाम में ना हो। तो टेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कि do not run after many material and book. जैसे हमने बोला कि अगर आपने मान लिया कॉम्पिटिशन में एडमिशन लिया तो आपको किसी भी बुक की कोई जरूरत नहीं है, चाहे मार्केट में कोई भी बोलता रहे कि ये बुक अच्छी है वो बुक अच्छी है, अगर आपको पता है तो हमें भी पता होगी, and definitely we can also pick the questions from that, अगर आपको पता है, क्योंकि आप तो तीन सब्जेक्ट पढ़ोगे अभी पढ़ोगे, हमें तो पिछले बीस साल से एक ही सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, तो ऑफकोर्स जो हमारे पास जो रिसोर्सेज होंगे वो बहुत ज़्यादा लार्ज होंगे, वास्ट होगा, एंड जो हम मटेरियल बना रहे हैं वो ऑफकोर्स इसलिए बना रहे हैं ताकि हमारे बच्चों का भला हो, उनकी बेटर रैंक आए, तो वो रिसर्च हम पे छोड़ दें। और जैसा हमने बोला कि हम जो मटेरियल दे रहे हैं वही कंप्लीट नहीं होगा 99% बच्चों से, क्योंकि इतना एग्जॉस्टिव है, एंड that is fine. मतलब ऐसा हम, हमें पता है कि नहीं कंप्लीट होगा, वो तो हार्डली एक बच्चा ऐसा आ गया कि जो टॉप टेन में फाइट कर रहा है, उसका I Q बहुत शार्प है, वो धड़ाधड़ क्वेश्चन सॉल्व किया जा रहा है, ऐसा एक बच्चा हो सकता है, वरना किसी बुक की कोई जरूरत नहीं है। For success in life one need discipline, focus, resilience and logical brain, analytical power. मतलब uh, कुछ बच्चे ऐसे हैं कि uh, चलो अगर लाइफ में हमें आगे जाके सक्सेसफुल होना है, ठीक है, भले ही हमें इंजीनियरिंग में नहीं जाना है, but this preparation is going to help you a lot, क्योंकि सक्सेसफुल होने के लिए हमें जो जो इंग्रेडिएंट चाहिए इन दो साल उसी चीज़ की प्रैक्टिस होगी। तो जो बच्चा यहाँ से प्रैक्टिस करके मान लिया किसी एनआईटी में चला गया, IIT में सीट नहीं मिली, तो भी जिसने सिंसियरली प्रैक्टिस किया है उसके अंदर इतना वैल्यू एडिशन हो गया होगा कि वो वहाँ पे भी बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। कुछ बच-, बच्चे तो ऐसे भी करते हैं कि IIT की तैयारी करने के बाद वो किसी दूसरे फील्ड में चले गए, they will excel there because these things are very much required. और उन्होंने अगर एक बार इस प्रोसेस से गुजर गए तो बाकी बच्चों से बहुत अच्छे हो गए, तो वो किसी भी फील्ड में कॉम्पीट कर सकते हैं। इसीलिए आपने ये भी देखा होगा कि जो आई टी एंस हैं, जो इंजीनियर्स हैं, यूजली, वो आई ए एस में भी टॉप पे चले जाते हैं और बाकी के एग्जाम में भी टॉप कर लेते हैं, क्योंकि इनकी एनालिटिकल पावर बहुत अच्छी हो जाती है। तो इसलिए मैथमेटिक्स I will say कि हमें एक बार ज़रूर पढ़ना चाहिए।
ठीक है, do not wait for tenth class result. जैसे मैंने बोला बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिव है, कुछ बच्चे क्या करेंगे कि अभी अप्रैल में या मार्च में एडमिशन नहीं लेंगे, बोर्ड खत्म होने के बाद भी वो वेट करेंगे कि एक बार रिजल्ट आ जाए टेंथ के। देखो टेंथ के रिजल्ट से हो क्या जाएगा, ये ठीक है, ऐसा तो नहीं है कि टेंथ में कोई फेल हो जाएगा और वो अब सोच रहा है प्रिपरेशन करने के लिए। प्रिपरेशन करने का मतलब कि ऑलरेडी आप बिल्कुल अपर क्लास में हो गए बैच की, तो वहाँ पे तो ऐसा कोई डाउट आना नहीं चाहिए कि टेंथ के रिजल्ट में क्या होगा। बट टेंथ के रिजल्ट का वेट करने से हमारे क्रूशियल एक दो मंथ खत्म हो जाएंगे। अब ये जो एक दो मंथ में जो बाकी बैचेस को पढ़ाया जा रहा है अभी, ये आगे उसी कोर्स में ऐड होगा, क्योंकि जो हमारा इलेवेंथ का कोर्स है वो तो जनवरी फरवरी तक ख़त्म करना ही होगा ताकि आगे ट्वेल्थ स्टार्ट हो जाए। ट्वेल्थ में भी काफ़ी एग्जॉस्टिव पढ़ाई होती है, तो इसलिए मतलब जानबूझ के अपने लोड को आगे ना खिसकाएं, क्योंकि आगे वो और ज़्यादा मात्रा में आएगा। अभी अगर डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है तो आपके पास थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस रहेगा, और मान लिया किसी को पाँच दस दिन बीमार पड़ गए तो उसको भी एडजस्ट करने के लिए हमारे पास इनफ टाइम रहेगा। अगर हम let start करेंगे तो it is going to be difficult. अगर किसी का फुल फ्लेज्ड स्कूल है, क्योंकि यूजली स्कूल्स में आ, मतलब I am sorry to say but usually पढ़ाई नहीं होती, और किसी किसी स्कूल में अगर आप ये बोलते हैं कि पढ़ाई होती है, बहुत ध्यान देते हैं, तो वो भी बेसिकली परसेंटेज बनाने पे ध्यान देते हैं, वो मतलब परसेंटेज अच्छी आ जाएगी हो सकता है, बट जो IIT JEE में चाहिए अंडरस्टैंडिंग और उसके लिए जो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी चाहिए, मैक्सिमम स्कूल्स में टीचर के पास वो होती नहीं है, क्योंकि उन्हें तो बस ये पता है कि पिछले दस साल के पेपर कर लो, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मार्क्स आ जाएंगे। बहुत सारे बच्चे रट के नाइन्टी परसेंट से ऊपर मार्क्स ले आते हैं, बट वो IIT में बिल्कुल फ्लैट हो जाते हैं। और ऐसे भी बच्चे हैं जिनके बोर्ड में seventy five percent, eighty percent marks आते हैं, बट वो IIT में बहुत एक्सेल करते हैं क्योंकि उन्होंने चीज़ों को समझ समझ के पढ़ा हुआ है। तो इवन if आपके स्कूल में जैसे बोलते हैं ना बहुत ध्यान देते हैं, बहुत पढ़ाई होती है, तो वो पढ़ाई may not be useful for IIT JEE, this we should understand. तो आ, आ, जो बच्चा स्कूल गोइंग है, मतलब आप ऐसे सोच लो कि जो बच्चा डेली स्कूल जा रहा है और वहाँ पे वो उतना ज़्यादा नहीं पढ़ पा रहा है, उसके लिए IIT JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑफकोर्स उसके लिए ऑफलाइन मैनेज करना is highly difficult. Online तो चलो एक बार मैनेज हो भी जाएगा, बट फिर भी आ, कहने का मतलब ये है कि स्कूल वाला जो टाइम है वो हमें अगर IIT JEE की प्रिपरेशन करें तो समहाउ IIT JEE में भी डिवोट करना चाहिए। Studying from the platform where many batches are available for study, मतलब this is called problem of plenty. <clears throat> जब मैंने बोला कि हमारे पास मैनी बैचेज अवेलेबल हैं तो that is a customization for one student, ये ठीक है, अलग अलग तरह की नीड के हिसाब से। बट कुछ कुछ प्लेटफॉर्म पे you will find कि उन्होंने बोल दिया कि ये भी बैच से पढ़ सकते हो, चाहे इससे पढ़ लो, चाहे इससे पढ़ लो, इससे पढ़ लो। तो उससे क्या होता है कि जो बच्चा प्रिपरेशन कर रहा होता है, ये ठीक है, उसका बहुत ज़्यादा नॉलेज तो होती नहीं उसको कि प्रिपरेशन कैसे करनी है। वो एक जगह से पढ़ना चालू किया, फिर डेफिनेटली रफ पैचेस आएंगे प्रिपरेशन में, it is not going to be smooth. फिर उसे लगता है यार कुछ शायद दिक्कत है, उसने फिर बैच स्विच किया। तो ऐसे जो इनडिसीजन होते हैं, क्योंकि उसके पास ऑप्शन इतने हैं, इस इन डिसीजन की वजह से मैंने पिछले दो तीन सालों में देखा है कि कुछ कुछ बहुत जो ब्रिलियंट बच्चे थे, जो बहुत अच्छा रिजल्ट लाते थे, उनकी प्रिपरेशन पूरी तबाह हो गई, क्योंकि जब एक से दूसरे पे स्विच हुए वहाँ पे कुछ और चल रहा था, टीचिंग की फ्रीक्वेंसी अलग थी, तो उनकी प्रिपरेशन डीरेल हो गई। ये ठीक है, जैसा मैंने बोला कि बाहर इतना ज़्यादा है कि we can not afford to waste one month और two month, that is very difficult. इस चीज़ का भी ध्यान रखें, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ें हमको फ्री में दिए जा रहा है कि ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, तो वो पॉइजन भी हो सकता है। तो हमारे लिए तो जो बच्चा है, मतलब उसको प्रिपरेशन का ए बी सी डी नहीं पता, जहाँ टीचर्स हैं, टीचर को डिकेड्स का एक्सपीरियंस है, उन्होंने बहुत सारी साइकिल देख रखी है। तुम जैसे जो बच्चे हो गए, जो तुम्हारी विशेषताएं हैं, उस तरह विशेषताओं वाले बच्चों को उन्होंने हज़ारों को पहले देखा होगा, तो they can guide you कि आपको ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। उनकी बात हमें ज़रूर माननी चाहिए क्योंकि उनको एक्सपीरियंस है, अपने आप नहीं लगाना चाहिए कुछ अपना दिमाग। ठीक है, ज्वाइनिंग इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स टीचर, ये मैंने पहले डिस्कशन कर दिया कि इंडिविजुअल सब्जेक्ट ज्वाइन करने में क्या होता है कि एक कोहेसिव सिस्टम नहीं मिल पाएगा आपको, टेस्टिंग में बहुत दिक्कत आएगी, तो डेफिनेटली चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ होंगी। ठीक है, सेल्फ प्रिपेयरिंग में मैं ये बोलूँगा कि you should be highly motivated, क्योंकि आपको प्लान अपना बनाना पड़ेगा डेली कि आज क्या क्या पढ़ना है, कहाँ से प्रैक्टिस करनी है, कितनी प्रैक्टिस करनी है, क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या कम इंपॉर्टेंट है। तो जो इस बच्चे के पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, ये ठीक है, उसके पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, he has to self prepare. तो ऑफकोर्स उसके लिए तो जैसे हमने बोला कि as far as knowledge is concern, वो हमारा पूरे यूट्यूब चैनल को यूज़ कर सकता है। वहाँ पे हमने पूरा सीक्वेंस भी बता रखा है चैप्टर का। प्रैक्टिस के लिए आप कोई मटेरियल खरीद लें या बुक खरीद लें, और प्रैक्टिस टेस्ट के लिए कोई टेस्ट सीरीज ले लें। बट अगर किसी के पास ऑप्शन है कि उस फाइनेंशियली कोई दिक्कत नहीं है, तो डेफिनेटली कुछ कुछ बच्चे होते हैं नहीं मैं सेल्फ ही कर लूँगा, फिर उनको एक दो साल बाद रियलाइज़ होता है कि चीज़ें इतनी ईजी नहीं हैं और फिर उनके पास टाइम ही नहीं बचता। तो इसलिए अगर कोई फाइनेंशियली वेल ऑफ है तो इसके ऊपर ना जाए, क्योंकि <clears throat> किसी भी असिस्टेड सिस्टम में पढ़ने का मतलब क्या होता है कि ऐसा हो सकता है कि हमने मान लिया एक चीज़ को सॉल्व करने के लिए दो दिन लगा दिए, और अगर आपके पास असिस्टेंट अवेलेबल है तो हो सकता है वो दो दिन आपको दो मिनट की बात करके सॉल्व हो जाए, क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस, उन्हें पता है कि इस, इस तरह की चीज़ें होती है। तो इसलिए सेम आईक्यू का बच्चा अगर एक सेल्फ प्रिपरेशन कर रहा है और एक किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहा है, रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट में जिसमें मतलब आ, सही ज्ञान दिया जाता है, तो डेफिनेटली इसकी रैंक ज़्यादा आएगी। अगर वो बराबर मेहनत करें तो भी इसकी रैंक ज़्यादा आएगी, क्योंकि उसके पास क्यूरेटेड गाइडेंस है, उसे ये पता है कि ये नहीं करना है, ये करना है, क्योंकि उसे बताया जा रहा है। इसको तो खुद ही जिसे बोलते हैं ना कि एक्सप्लोर कर करके देखना है कि उसने कुछ चीज़ एक्सप्लोर किया, आगे जाके एक महीने बाद पता लग गया ये तो गलत थी, इसमें ये रीज़न था, तो उसका काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा। Time is very important.
In metro cities travel time is also important और मेट्रो सिटीज़ में ट्रैवलिंग टाइम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ट्रैवलिंग से थकते भी हैं। अब मान लें कोई बच्चा आने जाने में एक डेढ़ घंटा लगा रहा है, ठीक है, उससे थकेगा भी, तो जो बचा हुआ टाइम उसके पास वो उसका कम इफेक्टिवली यूज़ होगा। अब ये एक डेढ़ घंटा वो इसको हटा के मान लिया योगा करने में लगा दे या फिर सेल्फ टॉकिंग करने में लगा दे, मतलब पार्क में घूम लिया, क्योंकि ये पढ़ाई इंटेंस है। तो इंटेंस होने के लिए हमें आ, मैं तो हमेशा बोलता हूँ वॉकिंग या जॉगिंग करनी चाहिए, एक अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए ताकि हमारा माइंड डेली काम हो जाए और अगले दिन के लिए री एनर्जाइज हो जाए दोबारा प्रिपरेशन करने के लिए। हमें मतलब भूल के भी रिक्रिएशन के लिए डिवाइस यूज़ नहीं करनी चाहिए। मतलब ऐसे नहीं कि हमने ये सर्फिंग कर ली थोड़ी देर या इंस्टाग्राम सर्फ कर लिया, वो हमारे दिमाग में और नॉइज़ डाल देता है। तो उससे क्या होता है कि जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हमारे बैक ऑफ द माइंड पे चल रहा होता है, तो उससे फोकस हमारा कम हो जाता है। तो इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट कि एक घंटे की अगर रनिंग मैं बोलूँ वर्सेस एक घंटे अगर हमने बोला कि आ, मैंने बिग बॉस देख लिया, माने बिग बॉस जैसी चीज़, वैसे तो IIT JEE का बंदा <laughs> जैसे बोलते हैं ना इंटेलेक्चुअली काफ़ी ऊपर होते हैं, बिग बॉस जैसी चीज़ में तो नहीं जाएगा, बट मैं बोलता हूँ अब वहाँ पे इतनी लाउड चीज़ें हैं, ये है वो एक घंटा वो तो वेस्ट हुआ ही हुआ डेफिनेटली, बट उसकी जो नॉइज़ है, जो उसका पॉल्यूशन है, वो हमारे दिमाग में बहुत देर तक रहेगा और वो बाकी टाइम को भी इनएफिशिएंट बता देगा। तो ये दोनों एक घंटे जो इन्वेस्टेड है वो बराबर नहीं है। एक घंटे अगर मैं वॉकिंग या जॉगिंग करूँ तो वो मेरे दिमाग को शांत करेगा, री एनर्जाइज करेगा और जो बाकी के टाइम है वो और इफेक्टिवली यूज़ होगा और बेटर यूज़ होगा, क्योंकि उससे फोकस बढ़ेगा हमारा, वर्सेस एक घंटे की ऐसी कुछ उल्टी सीधी चीज़ें देखना, वो हमारा जो बचा हुआ टाइम है वो जितना भी एवरेज था उससे भी और नीचे ले आएगा वो। इसलिए ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखें। तो moral support at home is also important. अगर मान लिया बच्चा आपको लगता है सेंसिटिव है तो उसे बाहर बिल्कुल ना भेजें। आज तक मतलब कोटा में उल्टी सीधी जो न्यूज़ है वो आपको पता ही होगा मोस्ट वाली, तो I need not to say it. मतलब कुछ पेरेंट ऐसे बोलते हैं कि विदाउट समझे हुए कि नहीं कर लेगा, ये तो कर लेगा, ठीक है, बट इस चीज़ को ऐसे हल्के में ना लें। अगर मान लिया पहली बात तो बच्चे को आपको थोड़ा सा भी सेंसिटिव लगता है तो बिल्कुल बाहर ना भेजें, अपने घर की अपनी वॉच में रखें। उसका बहुत सारा टाइम तो इसी में सेव हो जाएगा, खाना के लिए उसे कोई चिंता की जरूरत नहीं, कपड़े धोने के लिए चिंता की जरूरत नहीं है, पूरा टाइम वो पढ़ाई में इन्वेस्ट कर सकता है। बाहर जाएगा और डिफरेंट टाइप के अट्रैक्शंस होते हैं, घर से पहली बार बाहर निकला है तो बहुत सारे बच्चे गलत राह पे चले जाते हैं, उनका वहाँ टाइम वेस्ट होता है, ठीक है। अच्छा, बच्चे से वो पूछेंगे तू कर लेगा, तो मैं हंड्रेड परसेंट बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ, बट एक बहुत बड़ा चंक ऐसा है, बच्चा तो बोलेगा कि हाँ हाँ मैं तो जाना चाहता हूँ। उसका एक रीज़न ये भी होता है कि बच्चा जैसे अगर घर में काफ़ी रिस्ट्रिक्शन लगाई गई तो उसको लगता है मैं बाहर जाके रिस्ट्रिक्शन फ्री हो जाऊँगा, तो उसको वो चार्म लगने लगता है। बट वो जब बाहर जाता है तब उसे घर की याद आती है एक दो महीने बाद। तो ये जो होम सिकनेस है ये बच्चे की परफॉर्मेंस को बहुत नीचे लाती है। तो अगर मान लो बच्चा कोई ऑलरेडी हॉस्टल में रह रहा है, फिर वो बोलता है कि नहीं पढ़ने के लिए मैं यहाँ जाऊँगा, दैट इज़ परफेक्टली फाइन. क्यों? क्योंकि वो पहले से ही पका हुआ बच्चा है, उसे पहले से ही बाहर रहने की आदत है, चीज़ों को मैनेज करने की आदत है।
बट अगर कोई सेंसिटिव है तो उसका स्पेशली ध्यान रखें। फिर भी सेंसिटिव भी है, बाहर भी जाना है तो फिर I will suggest कि अगर पॉसिबल है तो घर में से uh, कोई ना कोई बच्चे के साथ ज़रूर जाए, कम से कम दो तीन महीने उसके साथ रह के आए, ताकि उसको वो यूज टू हो जाए एक नई इन्वायरमेंट में, क्योंकि वहाँ प्रेशर भी आता है पढ़ने का, तो फिर और ज़्यादा घर की याद आती है। तो अगर कोई साथ में रहेगा, मदर या फादर या ग्रैंडफादर, तो फिर बच्चे का अच्छा हो सकता है, मतलब अच्छा हो जाएगा, ताकि उसको नई सेटिंग्स ना लगे, कोई उसके कंधे पे हाथ धरने वाला होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बट बहुत सारे पेरेंट्स इसको मिस आउट कर देते हैं। ठीक है, moving on rather than perfection. जैसे मैंने बोला कि टेंथ के बाद बहुत सारे जो बच्चे होते हैं उनको परफेक्शन की आदत होती है कि जब तक उनको बिल्कुल सारी चीज़ें समझ में ना जाए, हज़ारों क्वेश्चन की प्रैक्टिस ना दें, तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। यहाँ पे ये नहीं चलने वाला है ये, ठीक है। यहाँ पे आप जिस भी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हो या फिर अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो और आपने कोई प्लान बनाया, उससे स्टिक करें कि जिस दिन चैप्टर हमारा इंस्टीट्यूट में ख़त्म हुआ, मेरे को अगले दिन चैप्टर अगर इंस्टीट्यूट में नया चालू रहा है तो मेरे को भी नया ही चालू करना है, भले ही इस वाले चैप्टर की कम प्रैक्टिस हो। मतलब वी शुड मूव ऑन, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए तो JEE का प्रिपरेशन काफ़ी टेक्निकल प्रिपरेशन हो गया कि पहले मेंस वन जनवरी में होता है, फिर मेंस टू अप्रैल में होता है, फिर उसके बाद एडवांस का एग्जाम मई या जून में होता है। तो ये जो बीच में टाइम्स अवेलेबल हैं, इस हर टाइम को ऑप्टिमाइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो हम अपनी टास्क है उनको प्रायोरिटाइज करके एंड इस टाइम लिमिट को ऑप्टिमाइज़ करके हम प्लानिंग बनाते हैं, तो उससे ज़रूर ध्यान रखें। मतलब ऐसा नहीं कि आ, हम पहला ही चैप्टर पढ़ते जा रहे हैं और क्लास में तीसरा चैप्टर चल रहा है, फिर तो पूरी प्रिपरेशन बर्बाद होगी, ऐसा बोल सकते हैं। Performance till eleventh versus JEE preparation, मैंने बोला कि it is going to be very exhaustive. यहाँ पे ऐसा काम नहीं चलेगा कि एक आध महीना पढ़ लिया, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि नाइन्टी परसेंट मार्क्स आ जाएँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को तो शौक ये लगता है कि जब उन्होंने पहला टेस्ट दिया उन्हें दस परसेंट मार्क्स आया, तो काफ़ी बच्चों के साथ होगा, लगातार मेहनत करते रहो, धीरे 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 चीज़ें इंप्रूव हो जाएंगी। तो उन्हें ये लगता है नाइन्टी परसेंट से दस परसेंट कैसे हो सकता है, या फिर पेरेंट्स को ये चीज़ समझ में नहीं आती, उन्हें लगता है कि ये मस्ती मार रहा है, जबकि हो सकता है कि बच्चा अपना बेस्ट करने की कोशिश कर रहा हो, बट नई सेटिंग्स में हो सकता है उसको एडजस्ट करने में टाइम लगे। तो पेरेंट्स भी को भी थोड़ा सा इस मामले में सेंसिटिव होना पड़ेगा। मतलब पेरेंट्स को बैलेंस्ड होना चाहिए, ना तो इस एक्सट्रीम पे जाए ना इस एक्सट्रीम पे जाए। मतलब ना तो ऐसा कि चौबीस घंटे बच्चे को टोक रहे हैं पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, ना ऐसा हो कि आपको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, आपको पता ही नहीं कि बच्चा क्या कर रहा है, ये भी नहीं होना चाहिए, शुड बी बैलेंस्ड। ठीक है, taking unqualified advice may cost you your career. बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जो व्यूज़ के लिए उल्टी सीधी एडवाइस देते रहते हैं, even if they are not qualified. अगर मान लिया कोई बच्चा अगर सेलेक्ट हो भी गया IIT JEE में और उसकी मान लिया पाँच सौ के अंदर रैंक आ भी गई, तो भी उसका ये मतलब नहीं कि वो he is the best guide, because उसको अपना केसेस, अपना केस पता है तो वो उसके हिसाब से सारी चीज़ें बोलेगा। बट टीचर जो है हर तरह के जो डिफरेंट डिफरेंट बच्चे हैं उनकी डिफरेंट सर्कमस्टांसेस क्या थी उसके बारे में बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है, तो टीचर आर द बेस्ट जज। तो आप जहाँ पे भी पढ़ रहे हैं अपने टीचर से कॉन्टैक्ट करें, most probably if they are qualified and most probably they will be, तो they will give you better guidance, ठीक है। Joining non sincere fun filled institute, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी बात कर लिया कि अगर अभी कोई बच्चा फन करेगा तो जो इतना बड़ा चंक है ऑलरेडी जिसको हमने काट काट के और ऑप्टिमाइज करके इस टाइम में फिट किया है, उसमें से भी अगर आप टाइम वेस्ट करोगे तो आपकी पोटेंशियल के हिसाब से रैंक कम आएगी। भले सिलेक्शन होने का मतलब ये नहीं कि बहुत अच्छा काम है, अगर किसी का मान लिया 500 का पोटेंशियल है और रैंक उसकी 5000 आ रही है तो पागल है वो बच्चा, मतलब उसने अपना बहुत बड़ा पोटेंशियल लूज कर दिया, क्योंकि रैंक के ऊपर ही आपकी ब्रांच और IIT डिसाइड होता है, जिससे आगे का करियर पे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। Have a fixed discipline schedule for every day, मतलब अब आपको लाइफ में एक डिसिप्लिन लाना पड़ेगा कि अगर सुबह पाँच बजे उठना है तो पाँच ही बजे उठना है डेली, रात को अगर दस बजे सो जाना है तो डेली दस बजे सो जाना है। बाकी की जो सोशल लाइफ है उसको दो साल के लिए हम छोड़ सकते हैं, इसको तो हम दो साल का एक तप मान सकते हैं कि हम तप कर रहे हैं, ये ठीक है। तो वैसा डिसिप्लिन होना चाहिए कि डेली अगर बारह बज के दस मिनट से और बारह बज के तीस मिनट के बीच में मैं लंच करता हूँ तो वो डेली वही टाइम फिक्स होगा। तो ऐसा अगर आपने दस पंद्रह दिन चला लिया तो उससे क्या होगा कि आपकी बॉडी को पता होगा कि किस टाइम पे क्या काम करना है, कब ब्रेन को काम करना है, कब गट को काम करना है एंड सो ऑन। तो फिर आपकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। फिर आपको कुछ सडन सरप्राइजेज नहीं मिलेंगे, आपकी प्रिपरेशन बहुत शानदार हो जाएगी। ये बहुत ज़्यादा निगलेक्टेड चीज़ है but it is very important. Neglecting problem in preparation, मतलब अगर आप और कहीं प्रिपरेशन करें, आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मेरे को केमिस्ट्री में दिक्कत है और मेरी ट्यूनिंग सही नहीं बैठ रही है, आप उसको फिर भी निगलेक्ट करके किए जा रहे हो, तो निगलेक्ट करना is just like जैसे कोई रोग होता है ना, उसको निगलेक्ट करने का मतलब उसको और बढ़ाए जा रहे हो और एक बार वो इनक्योरेबल हो जाएगा। तो सेम चीज़ अगर प्रिपरेशन में, जैसा मैंने बोला कि सब कुछ रोजी पिक्चर तो नहीं होगी, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको तुरंत आइडेंटिफाई करके उस पर काम करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तुम काम नहीं करोगे तो भगवान ऊपर से ऐसा नहीं कि कुछ अचानक चमत्कार कर देगा और वो प्रॉब्लम गायब हो जाएगी, ऐसा नहीं है। You have to work on it, तो it is very important. Prioritising different task मैंने ऑलरेडी बता दिया कि इतनी सारी टास्क हैं और बच्चों के पास जो टाइम अवेलेबिलिटी है वो अलग अलग है, I Q अलग अलग है, तो बहुत तरह के कॉम्बिनेशन बन जाते हैं। तो हमें प्रायोरिटाइज करना चाहिए अपनी अवेलेबिलिटी ऑफ टाइम IQ के हिसाब से कि मेरे को पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है। तो उसी मतलब किसी दूसरे को मिमिक नहीं करना चाहिए कि वो ये बुक कर रहा है मैं भी करने बैठ गया, मालूम पड़ा कि उसका आईक्यू तो है बट हमारा उतना आईक्यू भी हो सकता है उसका, ऐसा भी हो सकता है वो नाइन टेन से प्रिपरेशन कर रहा हूँ, ठीक है, उसके पास एक बेस है, हम जीरो से चालू कर रहे हैं, तो जो हमारी रैंक आने वाली थी, आने वाली होगी वो भी नहीं आएगी। तो ऐसे किसी को मिमिक ना करें, तो प्रायोरिटाइज करना आना चाहिए। Prep will test your limit, so be ready for the rough phases, keep going and working hard. मतलब ये जो प्रिपरेशन है ये आपके टेस्ट करेगा डेफिनेटली मेंटल स्ट्रेंथ को और हार्ड वर्क को। तो और आगे रफ फेजेस में आएंगे, लो फेजेस में आएंगे जब तुम लगे पता नहीं क्यों कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। हाई फेजेस में आएंगे जब तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा यार मैंने ये बेस्ट डिसीजन था ये तो लाइफ का। तो उसके लिए आप मेंटली पहले से ही रेडी रहो। और उसका एक ही तोड़ है, अगर रफ फेजेस आते हैं तो आप लाई लो कर जाओ, पढ़ते रहो बस, ये ठीक है। मत सोचोगे क्या होने वाला है, कितना रिजल्ट आएगा। अगर आप मेहनत करें तो धीरे धीरे you will get used to it और you will come out of it और आपको फिर अच्छा लगने लगेगा। मतलब ये सभी के साथ होता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ओके, तो I think we have taken enough time and I hope कि अगर आप सिंसियरली इन एडवाइस को फॉलो करोगे तो जो बचा हुआ टाइम है उसमें आप काफ़ी, मतलब गलत जगह ऐसा भी नहीं हो सकता कि एक बार पैसा वेस्ट हो गया फिर दूसरी जगह एडमिशन लिया, इस तरह का, तो काफ़ी पैसा भी बचेगा और डेफिनेटली उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम बचेगा। तो इसको सिंसियरली फॉलो करें एंड ऑल द सिंसियरिटी, जो भी मेरे को पिछले 20-25 साल का एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे मैं बोल सकता हूँ, अगर आपने इन चीज़ों को दिमाग में रखा तो आपकी preparation is going to be very smooth. और एक चीज़ मैं और ज़रूर बोलना चाहूँगा, प्रिपरेशन में लोड आएगा ऑफकोर्स, बट उसको इंजॉय करें, उसको मतलब एज ए बर्डन ना लें। जैसे मैं हमेशा एक इसका एग्जाम्पल ऐसे दूँगा, जैसे जिम में हम जाते हैं और मान लिया कुछ भी हमें बाइसेप्स बनाने हैं तो we will lift the weight, but उसमें ताकत भी लगती है, ठीक है, बॉडी बहुत ज़्यादा भी थकती है, एक्सट्रीम पे जाके लोग एक्सरसाइज करते हैं, बट उसमें हमें मज़ा आता है, मतलब उसमें हमें कोई लोड नहीं लगता। ऐसा नहीं होता कि अगले दिन हम बोलेंगे आज नहीं जाऊँगा मैं जिम। तो इसी तरह का हमारा ये प्रिपरेशन होना चाहिए। ये आपकी मेंटल जिम मान लीजिए, ठीक है, आप जो भी काम कर रहे हो उससे आपकी मेंटल कैपेबिलिटी बढ़ रही है, ये ठीक है। IIT JEE तो का रिजल्ट तो एक पर्टिकुलर उसका फ्रूट है, बट अगर आप इस प्रोसेस के थ्रू जाओगे तो आपकी लाइफ में बहुत सारे और फ्रूट्स ऐड हो जाएंगे because of your this hard work. तो इस चीज़ को ध्यान में रखें, खुश रहें, अच्छा खाना खाएं, क्योंकि अगर आपका न्यूट्रिशियस फूड नहीं होगा तो भी आपकी बॉडी ज़्यादा थकेगी, ज़्यादा नींद आएगी, मन कम लगेगा। खाना पे ज़रूर ध्यान रखें, अच्छा खाना खाएं, न्यूट्रिशियस फूड लें, और जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है उन सबको छोड़ के I will say, मैं तो हमेशा एक चीज़ बोलूँगा कि आप एक डेढ़ घंटे ज़रूर वॉक करें या फिर जिसको बोलते हैं ना जॉगिंग करें। That is going to have amazing effect on your mental, जिसे बोलते हैं ना health as well as overall जो फिजिक होती है उसके ऊपर भी। तो with this note I hope you will be enjoying your preparation. All the very best.